हाँ मित्रों, हम अव्ययी भाव और तत्पुरुष समास पढ़ चुके हैं और अब हम कर्मधारय समास पढ़ने जा रहे हैं। कर्मधारय ये बड़ा इंपॉर्टेंट समास है। प्रश्न पूछे जाते हैं, पहचान का प्रश्न भी पूछा जाता है, विग्रह का भी पूछ लिया जाता है, लेकिन पहचान का खास तौर से पूछा जाता है। और इसमें सबसे पहले अब हम शुरू कर रहे हैं कर्मधारय समास को। आ, ज्यादा जटिल इसको बनाने की जरूरत नहीं है। कर्म का मतलब है विशेषता। वह समास जिसका पहला पद दूसरे पद की विशेषता को धारण करता है। इसका मतलब एक इसमें मुख्य है और दूसरा उसकी विशेषता को बताता है। तो ऐसी विशेषता को धारण करने वाला समास है कर्मधारय। कर्म के बहुत अर्थ होते हैं, लेकिन यहां पर है उसकी विशेषता को धारण करने वाला समास। देखो, ये कर्मधारय समास तीन तरीके से बनता है। पहला यह है गुणवाचक विशेषण। नील कमल, ये कमल तो विशेष्य है। विशेष्य उसे कहते हैं जिसकी विशेषता बताई जाए। कमल की विशेषता कौन बता रहा है? नील शब्द बता रहा है, नीला रंग। ये नीला रंग क्या है? ये विशेषण है। तो देखो, एक तो हो गया विशेष और दूसरा हो गया विशेषण। अब यहां मुख्य कौन है? मुख्य तो कमल ही है, विशेष है जिसकी विशेषता बताई जा रही है। तो अब जैसे ये वाक्य बना, कमल मुरझा गया, तो देखो नील रंग नहीं मुरझाया, नीला रंग नहीं मुरझाता, मुरझाता है फूल, कमल। तो यही दूसरा पद प्रधान है। फिर ये क्या काम कर रहा है? ये इस कमल की विशेषता बता रहा है। अब इसको देखो, पहचानने का सीधा सा प्रश्न है, कमल कैसा? कमल कैसा? नीला। बस आपको कर्मधारय समास की पहचान आ जाएगी। आगे और पढ़ेंगे विस्तार से। लेकिन कमल कैसा? नीला। तो कैसा का उत्तर क्या होता है? गुण। लड़का कैसा? लंबा, गोरा, छोटा, ईमानदार, बेईमान, मेहनती। लड़का कैसा? ये सब गुण है। तो कैसा का उत्तर गुणवाचक विशेषण होता है। तो आप दूसरे शब्द के बाद में कैसा पूछिए और आपको पहला शब्द अगर उसका उत्तर मिल जाता है कि, तो फिर वो गुणवाचक विशेषण है और वो कर्मधारय समास है। देखो दूसरा, उपमान उपमेय। उपमान उपमेय में दो शब्दों को समझ लीजिए आप पहले।
आ, उपमेय का मतलब जो उपमा देने योग्य है। जैसे मुख, हम मुख की, मुख हमारा उपमेय, मुख की तुलना कर रहे हैं किससे? चंद्रमा से। तो चंद्रमा क्या है? उपमान है। तो अगर किसी समास में पहला शब्द उपमान आए और दूसरा शब्द उपमेय आए तो वह भी कर्मधारय समास है। अब इसमें भी देखिए दूसरा पद प्रधान है, चंद्रमुख चमक रहा है। इसका विग्रह होगा चंद्र के समान मुख चमक रहा है। तो ये चमक कौन रहा है? मुख ही तो चमक रहा है, मुख चमक रहा है। और वो मुख कैसा है? चंद्रमा के समान है, लेकिन चमक रहा है या चंद्र चमक रहा है? नहीं, मुख चमक रहा है, चंद्रमा के समान है जो। तो चंद्रमा इसकी समानता बताने के लिए आया। तो देखो पहले इसमें उपमान है और दूसरा उपमेय है। सामान्यतः कैसे पहचानो उपमेय क्या होता है और उपमान क्या होता है? छोटी सी ट्रिक बता देता हूं आपको। ट्रिक हमेशा सक्सेस नहीं होती, एक बात बता दूं, कोई भी ट्रिक हो, ट्रिक ट्रिक होती है, लेकिन फिर भी वो काम करती है। देखो ये है मनुष्य, ये तो मनुष्य है, और ये है प्रकृति, ये प्रकृति है, चंद्रमा प्रकृति है। हम सामान्यतः मनुष्य की चीजों की तुलना प्रकृति से करते हैं। हमारी रुचि मनुष्य में होती है, हमारी रुचि चांद में नहीं, हमारी रुचि तो मुख में है। तो मुख हमको आकृष्ट करता है, चांद तो दूर बैठा है। तो ये मनुष्य तो होता है उपमेय, और जो प्रकृति होती है वह उपमान। तो मोटे रूप से इस तरह से आप उपमेय और उपमान का अंतर कर सकते हैं। तो देखो यहां पर भी मुख्य तो मुख है और चंद्रमा उसकी एक प्रकार से समानता बता रहा है, उसकी सुंदरता को बढ़ा रहा है, बस ये काम है। तो उसका गुण ही बता रहा है मुख की, कि मुख भी वैसा ही चमकता है जैसा चंद्रमा चमकता है। तीसरा देखिए आप, तीसरा है पहले उपमेय आ जाएगा और फिर उपमान आ जाएगा। मुख पहले आ गया और चंद्रमा बाद में आ गया। देखो यहां पर चंद्रमुख है और यह है मुख चंद्र। जो अलंकार पढ़ते हैं वे इस बात को जानते हैं और जानना चाहिए कि अगर पहले उपमान आता है और फिर उपमेय आता है तो वह हमारा उपमा अलंकार होता है, ये उपमा अलंकार है। और अगर पहले उपमेय आ जाए, मुख आ जाए और मुख पर आरोप किया जाए चंद्रमा का, पहले उपमेय और उस पर के बाद में उपमान चंद्रमा, तो फिर यह होता है हमारा रूपक अलंकार। तो देखो उपमा रूपक अलंकार को भी पहचानने का एक बहुत अच्छा तरीका है। अब यहां पर देखो इसको, मुख चंद्र चमक रहा है। अब यहां पर कौन चमक रहा है? चंद्रमा चमक रहा है।
मुख रूपी चंद्रमा, यहां पर भी दूसरा पद ही प्रधान है। मुख, मुख को तो आपने चंद्रमा बना दिया और अब चंद्रमा को आप चमका रहे हैं, तो चंद्रमा को चमका रहे हैं तो मुख भी चमक रहा है। तो यहां पर अगर आप इसके मूल अर्थ में जाएंगे तो फिर चमक तो मुख ही रहा है, लेकिन मुख को आपने चंद्रमा बना दिया और चंद्रमा को चमका रहे हैं। तो देखो यहां व्याकरण की दृष्टि से ये दूसरा ही पद प्रधान है, चंद्र चमक रहा है, ये दूसरा पद प्रधान है, यहां मुख चमक रहा है और यहां पर तो ये कमल है ही। तो कमल मुरझा गया, मुख चमक रहा है और चंद्र चमक रहा है। ये तीनों के तीनों ऐसे हैं, इसमें एक मुख्य है वो दूसरा। देखो इसमें कमल मुख्य है, इसमें हमारा जो है मुख हमारा मुख्य है, और इसमें मुख पर आरोप करके चंद्रमा बना दिया, और इस प्रकार से यहां पर चंद्रमा दूसरा वाला वह प्रमुख हो गया है। ये तीन प्रकार के हमारे हैं और इन तीनों प्रकार से बनता है हमारा कर्मधारय विशेषता धारण करने वाला समास। तो ये दो तरीके से बनता है। नंबर एक गुणवाचक विशेषण में पहला शब्द विशेषता धारण करता है, और दूसरा उपमान, ये उपमान और ये उपमान। कहीं न कहीं ये चंद्र जो आया है यहां पर, चाहे यहां आया हो चाहे यहां आया हो, ये इस मुख की विशेषता बताने के लिए ही आया है। तो ये विशेषता गुणवाचक विशेषण से बताई जाती है और उपमेय उपमान के द्वारा भी बताई जाती है। तो अगर ऐसा आपको लगे कि इसमें एक की दूसरे से तुलना की जा रही है, आरोप किया जा रहा है, वो कर्मधारय समास है। आगे देखिए, इसलिए ये जो तीनों प्रकार के जो समास हैं इनमें सब में दूसरा ही पद प्रधान है और इसीलिए ये तत्पुरुष का हिस्सा है। आगे देखिए आप, हम पहले ले रहेंगे गुणवाचक विशेषण और दूसरा विशेष, हम पहले वाले के उदाहरण ले रहे हैं। ये देखिए महासागर। अब देखो मैंने आपको पहले बताया था कैसा प्रश्न पूछो, सागर कैसा, सागर कैसा, महान। काली मिर्च, मिर्च कैसी, काली। ये प्रभु दयाल, दयालु कैसा, कौन है, वो है हमारा प्रभु। बुद्धि कैसी, सत। बुद्धि कैसी, मंद। आचार कैसा, भ्रष्ट। इच्छा कैसी, कितनी अल्प। अग्नि कैसी, मंद। आशय कैसा, सत। और ये प्राण प्रिय मामला थोड़ा उल्टा है। देखो इन सब का ये आ गया सागर कैसा, ये प्रश्न है, और इसमें यही है महान है जो सागर, ये विग्रह करने का तरीका है। देखो महासागर महान है जो, है जो है जो के द्वारा, है जो है जो के द्वारा हम लोग इसका विग्रह करते हैं। महान है जो सागर, काली है जो मिर्च, प्रभु दयाल, दयालु है जो प्रभु, इसमें उल्टा हो जाएगा, दयालु है जो प्रभु। सद्बुद्धि में देखो सद, सद जो है वो तो इस, यह है मूल शब्द, ये तो संधि बै की वजह से तय द में चेंज हुआ है, लेकिन वापस संधि विच्छेद में हम लोग सद नहीं करेंगे, नो, सद का अर्थ संस्कृत में होता है समूह और सत का अर्थ होता है अच्छा। तो यहां पर तो अच्छी बुद्धि के बारे में बात है, इसलिए सती चलेगा, सत है जो बुद्धि, मंद है जिसकी बुद्धि। आगे देखिए, भ्रष्टाचार, भ्रष्ट है जो आचार, ये जो है जो है जो सारा होगा। और अल्पेच, अल्प है जिसकी इच्छा, मंदाग्नि, मंद है जो अग्नि, सदाशय सत है वही सद, ये सत जो है सद बना है, सत है जिसका आशय। और प्राण प्रिय, इसमें पहले देखो प्रिय है जो प्राणों को, ये इसका विग्रह है। प्राणों को जो प्रिय है ये भी चलेगा, लेकिन प्रिय है जो प्राणों को, ये बहुत अच्छा है। अब दोनों पद देखिए, इसमें कर्मधारय समास में दोनों ही पद विशेषण होते हैं। अभी तो बता रहा था एक विशेष्य है, एक विशेष और दूसरा विशेषण है। ये देखो, ये हमने देखा था और इसमें नील गगन, नील कमल देखा था, नील कमल। लेकिन अब तो ये भी विशेषण और यहां पर भी विशेषण आएगा। देखिए शीतोष्ण, शीतोष्ण, अब इसमें ये संधि हो गई, गुण संधि हो गई, लेकिन यह है शीत और उष्ण, हरा और सघन, लाल और सुर्ख, देव और ऋषि और राजर्षि, ये दोनों के दोनों देखो इसका विग्रह कैसे करेंगे। देखो शीतोष्ण जल, ये है जल, ये है विशेष्य, और इस विशेष्य के दो विशेषण है, कौन कौन से? एक है शीत और एक है उष्ण। शीत और उष्ण, शीतोष्ण जल से दवा लीजिए। कैसे जल से? जो शीत भी हो और जो उष्ण भी हो, यानी बिल्कुल बॉडी के टेम्परेचर का होना चाहिए। तो अगर बॉडी के टेम्परेचर से ज्यादा गर्म हो गया तो फिर वो शीत नहीं रहा, और अगर कम गर्म हुआ तो फिर वो उष्ण नहीं रहा, इसलिए शीतोष्ण जल। इसका विग्रह ऐसा करेंगे, जो शीत है, जो शीत और उष्ण नहीं, ये द्वंद्व समास नहीं है, ये दोनों विशेषण है। आ देखो ये माता पिता है, माता पिता, ये दोनों संज्ञाएं मित्रों, ये दोनों संज्ञा है, जातिवाचक संज्ञा है, माता पिता। और ये हरा सघन, हरा सघन, ये दोनों के दोनों विशेषण है। अब इसका विग्रह हरा और सघन नहीं करेंगे, माता पिता का संग विग्रह होगा माता और पिता, लेकिन हरा सघन का विग्रह और से नहीं होगा। ये खास बात समझने की बात है। दो संज्ञाएं आपस में मिलेंगी, वहां पर द्वंद्व समास में और हो जाएगा, लेकिन अगर दो विशेषण जुड़ रहे हैं, ये देखिए शीत और उष्ण दोनों विशेषण है, इसका विग्रह होगा जो शीत है जो उष्ण है। हरा सघन का देखिए, हरा सघन खेत, ये रही संज्ञा तो खेत, और खेत की विशेषता क्या, खेत हरा भी है और खेत सघन भी है।
अगर बहुत अच्छा अच्छा खाद है और अच्छी पानी पानी दिया गया है तो पत्ते बहुत हरे हैं और सारा खेत हरा है। और अगर पास पास में पौधे हैं तो फिर खेत सघन है। तो देखो दोनों विशेषताएं आई, ये भी विशेषण है और ये भी विशेषण, हरा सघन खेत। और इसका विग्रह होगा जो हरा है, जो सघन है। लाल सुर्ख, देखो यहां पर लाल सुर्ख, लाल सुर्ख टमाटर, लाल सुर्ख टमाटर, सुर्ख फारसी भाषा का शब्द है, लाल संस्कृत का। देखिए क्या गंगा जमुना हमारी भाषा है हिंदी की। तो एक शब्द तो आ गया संस्कृत से और उसी को और गहरा करने के लिए दूसरा आ गया फारसी से। सुर्ख का अर्थ भी वही है, सुर्ख यानी लाल, और लाल भी लाल, तो और ज्यादा लाल बताने के लिए लाल भी आ गया और सुर्ख आ गया, और दोनों के दोनों विशेषण है। तो लाल सुर्ख विषय कैसे करेंगे विग्रह? जो लाल है, जो सुर्ख है। ये देखो देवर्षि, अब आप यहां कहेंगे देवर्षि नारद, आप कहेंगे साहब देव और ऋषि ये तो संज्ञाएं हैं, ये तो विशेषण ही नहीं है। जी हां, ये यहां पर नारद जी की विशेषता बताने के लिए शब्द आ रहे हैं, जिनमें देवता का भी गुण है और ऋषि का भी गुण है, जो देवता के समान है और जो ऋषि के समान है। तो देव और ऋषि क्या हो गए? ये विशेषण बन गए नारद जी की, ये विशेष है, तो संज्ञा तो ये रही, और ये दोनों के दोनों संज्ञा विशेषण का काम कर रही है यहां पर, देवर्षि नारद। इसी प्रकार से राजर्षि, देखो राजर्षि जनक, राजर्षि में भी राजा और ऋषि है, ये भाषा है। भाषा में कौन सा शब्द किस समय क्या काम कर जाता है, उसकी भूमिका क्या हो जाती है, उसी के अनुसार हम तय करते हैं। राजर्षि जनक, ये देखो जनक, जनक संज्ञा व्यक्तिगत संज्ञा है, नारद भी व्यक्तिवाचक संज्ञा है, तो ये व्यक्तिवाचक संज्ञा है। अब राजा और ऋषि, राजा और ऋषि ये भी संज्ञाएं हैं, दोनों के दोनों जातिवाचक संज्ञाएं, लेकिन यहां पर इस जनक जी की विशेषता बता रहे हैं दोनों शब्द। वे जनक जी जिनमें राजा के गुण भी हैं और जिनमें ऋषि के भी गुण हैं, और इसलिए ये शब्द यहां पर राजर्षि जनक जी का विशेषण का काम कर रहा है और देवर्षि नारद जी का विशेषण का काम कर रहा है। सोचिए आप, भाषा क्या चीज है। तो मित्रों यहां पर विग्रह तो वही होगा, इन सब का विग्रह वही होगा, है जो है जो, लेकिन इसमें दोनों पद विशेषण है और दोनों विशेषण होने के कारण यह कर्मधारय समास है। अगर दोनों पद संज्ञा हो जाती तो द्वंद्व हो जाता। आगे देखिए, उपमेय उपमान वाले, उपमालंकार वाले, मृगनयनी। अब देखो ये नयनी नेत्र है मनुष्य के, ये हृदय मनुष्य का है, और विद्युत के समान चंचला भी मनुष्य लड़की है और मुख भी मनुष्य का है। ये सब मनुष्य है। और ये प्रकृति है मृग प्रकृति है, पत्थर पाषाण प्रकृति है, विद्युत प्रकृति है और चंद्रमा प्रकृति है। पहले आ गई प्रकृति और फिर आ गया मनुष्य। तो ये पहले आ गया उपमान और फिर आ गया उपमेय, और ये अलंकारों में तो उपमा अलंकार होता है और इसका विग्रह होता है के समान। ये देखिए के समान।
मृग के नयनों के समान नयनों वाली, मृग के समान वाली नहीं, मृग के समान नेत्रों वाली नहीं, मृग नयनी ना, मृग के जो बड़े बड़े नेत्र होते हैं उस तरह से बड़े बड़े नेत्रों वाली, तो मृग के नयनों के समान नयनों वाली वो मृग नयनी हो गई। पाषाण हृदय, पाषाण के समान हृदय, पत्थर के समान, विद्युत के समान चंचला कोई स्फूर्ति वाली लड़की है, विद्युत चंचला, और चंद्र के समान मुक्त हम पढ़ी चुके। ये सब उपमान उपमेय वाले हैं और सब कर्मधारय समास है। अब देखिए उपमेय, ये रहा उपमेय, और यहां पर रूपक अलंकार होगा। इसमें पहले उपमेय होगा और फिर होगा उपमान। उपमान थोड़ा यहां करेक्शन कर लीजिए बता, ये उपमेय उपमान है और ये रूपक अलंकार है। देखिए आप, ये चरणारविंद है, चरणारविंद। अब देखो ये है चरण, मनुष्य पहले आ गया, नर मनुष्य पहले आ गया, क्रोध मनुष्य का पहले आ गया, कीर्ति यश मनुष्य की पहले आ गई, संसार से जुड़ा हुआ संसार मनुष्य है और मुख पहले आ गया। ये सब मनुष्य है। ये सब प्रकृति अरविंद कमल को कहते हैं, शार्दुल शेर को कहते हैं, अग्नि है ही, लता बेल को कहते हैं, सागर है ही और चंद्रमा है ही। इसमें दूसरा शब्द प्रकृति है और पहला शब्द मनुष्य है। इसलिए ये तो है उपमेय और ये हो गया उपमान, ये उपमेय उपमान हो गया। और यहां पर इनका देखो कैसे इनका रूपी के द्वारा, चरण रूपी अरविंद, नर रूपी शार्दूल, क्रोध रूपी अग्नि, कीर्ति रूपी लता और संसार रूपी सागर और मुख रूपी चंद्र, ये सब रूपी के द्वारा इनका विग्रह होगा। देखो ये रूपक अलंकार है, ये रूपक है, इसमें उपमेय पहले और उपमान बाद में। और इससे पहले हमने पढ़ा था, उसमें क्या था, देखिए उसमें क्या था, उसमें था, उसमें उपमान पहले था और उपमेय बाद में था, और इसका विग्रह हमने किया था के समान। हालांकि दोनों के दोनों बहुत ज्यादा झंझट की जरूरत नहीं, सभी कर्मधारय समास है, तो चाहे उपमेय उपमान और चाहे उपमान उपमेय हो, कोई भी आगे पीछे कैसा भी हो, ये तो अलंकारों में तो फिर भी हमको है कि उपमा अलंकार एक रूपक अलंकार है, वरना तो ये सब हमारे कर्मधारय समास है। अब देखो हम लोग द्विगु समास पे चल रहे हैं। द्विगु को पहले बताया था, इसमें द्वि में द्वि, द्वि का अर्थ है दो और गु का अर्थ है गाय, तो दो गायों का समूह, ये इसका शाब्दिक अर्थ है, और लेकिन नाम पड़ गया समास का, द्विगु समास। इसका विशिष्ट अर्थ हो गया, ये द्विगु शब्द अपने आप में द्विगु, यही बहुरी समास बन गया, ये शब्द ही। अब देखो इस समूह का समाहार का एक ग्रुप बन जाए, ऐसे बनाने वाले समास हैं मिला करके। देखो साहब, इसमें पहला शब्द संख्यावाचक विशेषण होगा।
कर्मधारय में गुणवाचक विशेषण होगा, वो कैसा का उत्तर देता है और ये कितना का उत्तर देता है। कितना, कितना का मतलब क्या होता है? कितना का मतलब होता है संख्या। देखो रत्न कितने? पांच। अगर, अगर ये हो अमूल्य रत्न, ये शब्द आ गया अमूल्य रत्न, अमूल्य रत्न, तो ये होगा रत्न कैसे, रत्न कैसे अमूल्य, तो वो तो कर्मधारय समास है। लेकिन यहां तो संख्या है, संख्या, संख्या आएगी द्विगु में। तो देखो पंचरत्न प्राप्त हो गए, इसमें भी देखिए प्राप्त कौन हो गए, रत्न प्राप्त हो गए। दूसरा पद प्रधान है, ये देखिए। अब देखिए तिकोना, ये सब लाल को देखिए, सब लाल क्या है, ये संख्याएं ती, तीराहा, सतरंग, सप्ताह, नवरत्न, दोपहर, चतुर्भुज, चतुर्भुज, ये चतुर्भुज दो अलग अलग है, इसके दिए आपको बताऊंगा अभी आपको। देखो साहब इनका, इनका विग्रह कैसे होगा। ती कोना जो तीन कोनों का हो, तिराहा जो तीन राहों का संगम हो, तीन राहें मिलेगी तब ये एक रास्ता और एक ये रास्ता और एक ये रास्ता, ये तीन रास्ते मिल गए, एक दो और तीन, और ये तिराहा हो गया, संगम हो गया, इसलिए वो संगम है। सतरंग सात रंग का, सप्ताह सप्त अहनों का समूह, अहना, अहन का अर्थ होता है दिन, अहन का अर्थ दिन होता है, सात दिनों का समूह। नवरत्न नौ रत्नों का समूह, देखिए दोपहर दो प्रहर के बाद का समय। और ये चतुर्भुज देखो साहब, चतुर्भुज हिंदी में आ, दो प्रकार के समास है। अगर चतुर्भुज ये है, चतुर्भुज ये चार भुजाएं, एक दो तीन चार, इस चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, गणित में आता सवाल, इस चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए तो चार भुजाएं हैं इसके, तो ये जो चतुर्भुज जो है चार भुजाओं का जो आकार है ये हमारा द्विगु समास है। लेकिन ये जो चतुर्भुज विष्णु के अर्थ में जो चार भुजाओं वाला है कि हमारे पड़ोस में चतुर्भुज जी का मंदिर बन रहा है, यहां पर चतुर्भुज बहुव्रीहि समास है। इस चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, द्विगु समास, और पड़ोस में चतुर्भुज जी का मंदिर बन रहा है, बहुव्रीहि समास। तो जैसे एक शब्द के कई अर्थ होते हैं, ऐसे एक समास के भी कई अर्थ होते हैं, और अर्थ के आधार पर समास का निर्धारण होता है कि समास, इसलिए ऐसे समास जिनके दो दो अर्थ होते हैं, दो दो समास होते हैं, ऐसे उनका बाकायदा वाक्य में देना चाहिए प्रश्न, वरना गड़बड़ हो जाएगा। यह आए कि चतुर्भुज कौन सा समास है, चतुर्भुज कौन सा समास, और उसमें विकल्प आ गया द्विगु और बहुव्रीहि, तो फिर यह प्रश्न गलत हो जाएगा। लेकिन अगर तीसरा विकल्प यह आ गया कि द्विगु और बहुव्रीहि दोनों, तो फिर द्विगु और बहुव्रीहि को चुनेंगे और वह प्रश्न सही है। तो हमें ध्यान रखना चाहिए कि चतुर्भुज द्विगु भी है और बहुव्रीहि भी है। आगे चलिए देखिए, पहला पद संख्यावाचक विशेषण वही है। दो मंजिला, देखिए दो मंजिला, दुपहिया, त्रिभुज, पंसेरी, नौलखा, शताब्दी, और ये इनका विग्रह दो मंजिला, दो मंजिल का मकान हो सकता है, दुपहिया दो मंजिल, इसको लिखने की जरूरत नहीं है, ये तो समझने के लिए। त्रिभुज तीन भुजाओं का आकार हो सकता है, पंसेरी पांच सेर का बाट हो सकता है, नौ लखा नौ लाख रुपए मूल्य का हो सकता है, और शताब्दी शताब्दों का समूह हो सकता है। अब्दों का मतलब वर्ष है, तो शताब्दी, ये सब संख्या है और इसका अर्थ यही होता है। अब मित्रों आइए द्वंद्व समास पर। बात दो समास हो रहे, एक द्वंद्व समास और फिर बहुव्रीहि समास है। लेकिन समास को अच्छी तरह से पढ़ेंगे तो मैं आपको फिर बता देता हूं, समास को पढ़ने से उन प्रश्नों को हल कर सकेंगे जो सामान्यतः दूसरे लोग नहीं कर सकेंगे, जिन्होंने समास को अच्छी तरह से नहीं पढ़ा। और एक दो प्रश्न आने से हम लोग लाखों की मेरिट में ऊपर हो जाते हैं। तो ये देखो द्वंद्व समास, द्वंद्व समास में दोनों पद प्रधान है। देखो दोनों पद कैसे प्रधान होते हैं इसको समझिए। आ, दोनों पदों का इसमें बराबर महत्व होता है और ये तीन प्रकार के होते हैं। देखो दोनों पद कैसे प्रधान होते हैं इसको समझिए। राजपुत्र खाना खा रहा है, इसमें पहले पढ़ा था हमने राजा भी है और पुत्र भी है, तो दो पद हो गए ना इसमें। लेकिन खाना दोनों नहीं खा रहे, खाना खा रहा है पुत्र, राजा खाना नहीं खा रहा, पुत्र खाना खा रहा है। इसका मतलब दूसरा पद प्रधान है इसमें। और देखिए माता पिता खाना खा रहे हैं, अब देखिए माता पिता खाना खा रहे हैं, इसमें माताजी भी खाना खा रही हैं और पिताजी भी खाना खा रहे हैं, और इसलिए खाना खा रहे हैं ये किसके लिए आएगा? ऐसे नहीं हो सकता माता पिता खाना खा रहा है। ये देखिए ये जो माता पिता खाना खा रहा है ये वाक्य गलत हो जाएगा ना, क्योंकि इसमें पिता थोड़े खाना खा रहा है, माता भी तो खा रही है। तो फिर दोनों के लिए क्या लिखेंगे? खा रहे हैं। तो अंतर समझिए, यहां तो राजपुत्र खाना खा रहा है क्योंकि अकेला पुत्र खाना खा रहा है, यह वाक्य सही है। लेकिन माता पिता खाना खा रहा है, यह वाक्य गलत हो जाएगा। ऐसा समझिए। देखिए आप, यहां भी दो हैं और यहां भी दो हैं, यहां दो में केवल इस दूसरे पद की प्रधानता है इसलिए तत्पुरुष है, और माता पिता में दोनों ये भी खाना खा रहे हैं, ये भी खाना खा रहे हैं, और इसलिए द्वंद्व समास है। देखो कैसे इन समासों के अर्थ के आधार पर हम लोग तय करते हैं कि ये समास कौन सा है। ये दोनों पद प्रधान है इसमें। अब देखिए माता पिता दोनों खाना खा रहे हैं, इसमें और लगा दो, चाहे तथा लगा दो, चाहे एवं लगा दो, चाहे वह लगा दो। थोड़ा थोड़ा अंतर होता है, कभी बाद में बताएंगे, और खासतौर से मेरे शब्द शुद्धि के लेक्चर से उसमें बताया हुआ है। लेकिन और तथा एवं वह दो में से चारों में से कोई भी लगा दीजिए। मा, माता तथा पिता खाना खा रहे हैं, माता एवं पिता खाना खा रहे हैं, माता व पिता दोनों खाना खा रहे हैं, खाना खा रहे हैं। अब देखो, इसमें पहले है इतरेतर द्वंद्व, इतर इतर, ये भी ये भी, दोनों दोनों पदों का बराबर का महत्व होता है। जैसे देखो अन्न जल, उसने अन्न जल छोड़ दिया तो क्या अर्थ हुआ? उसने अन्न भी छोड़ दिया और जल भी छोड़ दिया, तो फिर विग्रह करेंगे और से। दाल भात, दाल भात बहुत अच्छा बना है, तो उसमें दाल भी अच्छी बनी है और भात भी अच्छी बनी है, और से विग्रह करेंगे। हरि हर, हरि का अर्थ है विष्णु, हरि यानी विष्णु और हरि यानी शिव, ये हरि है विष्णु और वो है शिव, तो हरि और हर का मतलब क्या हुआ? विष्णु और शिव। ये चौंतीस है, चार और तीस, ये देश विदेश, देश और विदेश, वह देश विदेश में घूम चुका है, इसका मतलब अपने देश में भी घूमा और दूसरे विदेश में भी घूमा ये। और ये चार तीस जो चौंतीस संख्याएं, अड़सठ आठ और सात, छब्बीस छह और बीस, तो ये जितनी संख्याएं, दो संख्या मिलकर एक बड़ी संख्या का जो निर्माण कर रही हैं, ये सब के सब द्वंद्व समास है और इसका विग्रह इस तरह से होगा। इसमें चौंतीस में चार का भी महत्व है और तीस का भी महत्व है, तब जाके चौंतीस बनता है। छब्बीस में छह का भी महत्व है और बीस का भी महत्व है, और छब्बीस द्वंद्व समास है। और देखिए ये विकल्पक द्वंद्व है। विकल्प यानी दो में से किसी एक का, एक विकल्प का अर्थ बैठेगा, और ये ऐसे विलोम शब्द हैं कि दोनों एक साथ संभव नहीं हो सकते। जैसे देखिए घट बढ़, व्यापार में घट बढ़ होती रहती है, व्यापार में घट, अब व्यापार या तो घटेगा या बढ़ेगा, दो में से दोनों एक साथ नहीं हो सकते। वह देश विदेश घूम चुका है, देश का विलोम विदेश भी होता है, रात दिन वह रात दिन काम कर रहा है, तो ये विलोम शब्द तो है लेकिन अर्थ दोनों का होगा। रात दिन काम करने का मतलब वो रात में भी काम कर रहा है और दिन में भी काम कर रहा है। तो वह माता पिता की सेवा कर रहा है, तो माता और पिता है तो विलोम, लेकिन यहां पर दोनों एक साथ संभव हो सकता है। माता की भी सेवा कर सकता है और पिता की भी सेवा कर सकता है। ऐसा नहीं है कि माता की सेवा करे तो फिर पिता की नहीं हो, लेकिन यहां पर अगर व्यापार में घाटा हो रहा है तो फिर बढ़ोतरी नहीं होगी, बढ़ोतरी होगी तो घाटा नहीं होगा। इसलिए ऐसे विलोम शब्द जिनकी उपस्थिति एक साथ संभव नहीं है, उसका विग्रह हम या और अथवा से करेंगे। है तो द्वंद्व ये, माता पिता भी द्वंद्व है वो, लेकिन उनका विग्रह होगा और से, और घट बढ़ भी द्वंद्व समास है, लेकिन इसका विग्रह होगा घट या बढ़ और से।
और देखिए हानि लाभ, हानि लाभ ये आप वाक्य नहीं बना सकते कि मेरे व्यापार में हानि लाभ हो रहा है ना, या तो हानि हो रही है लाभ हो रहा है, तो इसका मतलब हानि हो सकती तो लाभ नहीं हो सकता, लाभ नहीं हो तो हानि नहीं होगी। तो विग्रह किससे करेंगे? या से या अथवा से करेंगे। जीवन मरण देखो, या तो जिएगा या मरेगा, जीवन या मरण। ये देखिए हां और ना, हां ना जो भी कहो बता दो भाई, तुम्हारी जो भी हां ना हो बता दो, या तो हां बता दो या ना बता दो, दोनों तो हो ही नहीं सकती। और देखिए समाहार, समाहार का मतलब है समूह, समाहार का अर्थ है समूह, दो से अधिक समूह का जिसमें अर्थ हो, दो से अधिक होना चाहिए, दो, दो से ज्यादा। तो देखो ये हाथ पांव, हाथ पांव, देखो भाई हाथ पांव बचा के काम करना, ये वाक्य है, हाथ पांव बचा के काम करना। इसमें हाथ पांव दो आए, तो क्या हाथ और पांव दोनों ही बचाने या शरीर के सारे अंग बचाने? शरीर के सारे अंग बचाने। अब सारे अंगों का कितना नाम लेते, किस किस अंग का नाम लेते कि उसको बचाना, इसलिए हाथ पांव में केवल दो का नाम लिया, ज्यादातर ये दोनों ही काम करते हैं और दोनों ही रिस्क में रहते हैं, इसलिए हाथ पांव का नाम ले लिया, लेकिन इसका विग्रह होगा आदि इत्यादि। इसका अर्थ होगा हाथ पांव आदि शरीर के सभी अंग। ऐसे देखो नॉन तेल, आ, देखो भैया गृहस्थ में नॉन तेल का भाव पता लग जाएगा। जब गृहस्थी बसाओगे ना, नौकरी लगेगी, नौकरी के बाद में गृहस्थी शादी होगी, शादी के बाद में गृहस्थी बसाओगे, तब पता लगेगा नॉन तेल का भाव। नॉन तेल में एक है नॉन, नॉन यानी नमक, और तेल है ही नमक और तेल, नमक और तेल का भाव पता लगेगा। अब यहां केवल क्या नमक और तेल दो का ही भाव का पता लगेगा या घर गृहस्थी संबंधी सैकड़ों चीजें, रोटी कपड़ा मकान सब कुछ, सब कुछ का अर्थ है। लेकिन यहां कह रहे हो नॉन तेल, अब नॉन तेल का विग्रह क्या होगा? नॉन तेल आदि से करो चाहे इत्यादि से करो, विग्रह ये भी आदि इत्यादि कोई भी लगा दो, ये विग्रह है, ये समाहार द्वंद्व के लिए। देखिए मक्खी मच्छर, देखो भाई जो मक्खी मच्छर पैदा मत होने देना, तो मक्खी और मच्छर दो ही नहीं और भी कीड़े मकोड़े सब आदि। मुझे छल कपट अच्छा नहीं लगता, छल कपट और इसी तरह से और तरह की बेईमानी करने की बातें। अरे यार चाय वाय तो लाओ, अब देखो वाय का कोई अर्थ नहीं होता, जी होता है, वाय का अर्थ होता है आदि। अगर हम कहेंगे चाय लाओ तो बिल्कुल सूखी चाय आ जाएगी, चाय लाओ तो एक कप में चाय आ जाएगी, चाय पी लीजिए। लेकिन अरे भाई चाय वाय लाओ तो फिर चाय भी आएगी और चाय से ज्यादा इंपॉर्टेंट नाश्ता वगैरह दूसरी और चीजें आ जाएंगी। तो बताइए चाय में ज्यादा दम है या वाय में? वाय में दम है ना। तो वाय का मतलब, वो वाय का मतलब क्या है? आदि। और आदि में तो बहुत है, चाय के साथ साथ पता नहीं क्या क्या आ जाएगा। ये देखो अड़ोसी पड़ोसी, ये अब मामला है भाई, पड़ोसी तो होता है, लेकिन ये अड़ोसी क्या भला है? अड़ोसी तो इस पड़ोसी के आधार पर बना हुआ यूं ही शब्द है। अब इसमें ये बेक, ये निरर्थक है, लेकिन नहीं, अड़ोसी का अर्थ है आदि। पड़ोसी, देखो अड़ोसी पड़ोसी का भी ध्यान रखा करो, खुद का ही ध्यान रखते हो। इसका मतलब पड़ोसी और, और दूसरे भी कोई बाहर के लोग आते हैं, उसका ध्यान रखिए।
पांच छह, ये संज्ञा दो दो संज्ञा मिलकर के समास बनाती है, पांच और छह, पांच के बाद तो छह ही तो आता है ना। अगर ऐसे क्रमिक संख्या है चार पांच, तीन चार, तीन के बाद चार, चार के बाद पांच, पांच के बाद छह, तो फिर इसका विग्रह होगा या। भाई पांच छह लोग आ जाना, इसका मतलब क्या होगा? या तो पांच आ जाना या छह आ जाना। देखो छह ऐसे लिखा जाता है, ऐसे ये जो ऐसा हम लिखते हैं ये, ये तो अशुद्ध है, या छह यही सही है, पांच छह। अब लेकिन यहां तो पांच सात है, पांच के बाद तो छह आता है, छह के बाद सात आता, तो बीच में गैप आ गया ना। तो यहां पर फिर पांच सात का विग्रह करेंगे पांच से सात तक। मान लो आपने कहा पांच सात लोग आ जाना और आ गए छह, तो गलत आए या सही आए? मैंने कहा था पांच सात लोग आना और आ गए छह, सही आए। क्यों? पांच सात का अर्थ क्या होता है? पांच से सात तक, जिसमें छह भी शामिल है। तो देखो अगर बीच में गैप हो गया तो इसका विग्रह ऐसे करेंगे और बीच में गैप नहीं रहेगा तो इसका विग्रह या से करेंगे। आगे चलिए देखिए, अब हम लोग बहुव्रीहि समास पर आ रहे हैं। बस मित्रों ये हमारा और ये महत्वपूर्ण समास है, और ये, ये समझिए कि पूरे समासों में 40% महत्वपूर्ण समास बहुव्रीहि समास है, और ये काफी विशेषताएं भी लेकर के आ रहा है और बहुत सी दिक्कतें लेकर के भी आ रहा है। जिसको बहुव्रीहि समास पर अच्छी मास्टरी है वो समास में 40% मजबूत हो गया। देखो साहब, बहुव्रीहि का अर्थ क्या होता है? बड़ा अजीब नाम है, बहुव्रीहि। अरे खेत में फसल काट लेते हैं हम लोग, चावल काट लेते हैं या गेहूं काट लेते हैं, तो उनके पूले बना के रख लेते हैं, गेहूं के पूले बन गए। आजकल तो ट्रैक्टर से, ट्रैक्टर से एक साथ इकट्ठा हो जाता है, लेकिन फिर भी कुछ बालें गिर जाती है खेत में। पूले बनाने के बाद में भी कुछ बालें खेत में गिर जाती है, उसको कहते हैं बहुरी। खेत में गिरी हुई धान की बालों को एकत्र करना। ये जो हमारे समास थे तीन, हमारा समास था अव्ययी भाव, हमारा समास था तत्पुरुष, और तत्पुरुष के पार्ट थे कर्मधारय और द्विगु, और तीसरा समास था द्वंद्व। इन तीनों समासों में अगर कोई ऐसा शब्द समास बन गया हो इन तीनों में से जिसका उन दोनों शब्दों में जो अर्थ होता वो अर्थ न रहे और कोई अन्य अर्थ छिटक करके अलग अर्थ हो जाए, वह है बहुव्रीहि। तो मुख्य फसल तो कट गई इन तीन समासों में, और जो विशेष अर्थ धारण करने के कारण बाल की तरह खेत में गिर गया अलग, उसको बहुव्रीहि समास कहते हैं। तो देखो साहब, समास की मुख्य फसल तो ऊपर की तीनों समासों में कट गई, लेकिन कुछ बालें खेत में गिर जाती, उसी प्रकार अर्थ की विशेषता प्राप्त कर लेने के कारण जो समास ऊपर के तीनों समासों में नहीं समेटे जा सकते और उनकी अलग से एक श्रेणी बना ली गई और वही बहुव्रीहि समास कहलाता है। अब देखो, बहुव्रीहि समास में दोनों पदों का मूल अर्थ नहीं रहता, मूल अर्थ नहीं रहता, नहीं रहता, नहीं रहता, विशिष्ट अर्थ या तीसरा अर्थ होता है। जैसे समझिए चार पाई, चार पाई का अर्थ होता है जिसके चार पाए हों, जिसके चार पाए हों। ये तो अब ये अर्थ उस तरह से नहीं होता, ये केवल खाट हो गया, केवल खाट। कुर्सी के भी चार पाए होते हैं, टेबल के भी चार पाए होते हैं, लेकिन आप उनको चार पाई नहीं कहते, क्योंकि इसका टेंडर, इसका जो है अलग से ठेका खाट के लिए उठ चुका है। अब चार पाई आने पर केवल खाट होगी, चार पाए वाला और दूसरा फर्नीचर नहीं। ऐसी विशेषता धारण कर ली इस चारपाई शब्द ने। अब ये देखो यहां चारपाई बहुव्रीहि हो गया, कुर्सी और टेबल को नहीं। आगे देखिए, देखो मित्रों, बहुत गंभीरता से मैं इसको बहुत नए ढंग से प्रस्तुत कर रहा हूं। अभी तक किसी भी पुस्तक में और अन्यत्र कहीं पर भी बहुव्रीहि समास को इस तरह से प्रस्तुति नहीं किया गया। मैं बहुत तार्किक ढंग से बता रहा हूं कि बहुव्रीहि समास दो तरीके से बनता है। बहुव्रीहि समास नंबर एक, ये अगर दो प्रकार से बन रहा है, पहला तो यह है ए प्लस बी बराबर सी, यानी एक अर्थ तो ये रहा, ए पद है, एक तो शब्द ये रहा और दूसरा शब्द ये रहा, और ये दोनों ए और बी मिलकर के सामान्यतः क्या बनना चाहिए, ए बी बनना चाहिए ना, A plus B A B होता है, लेकिन नहीं, A B plus A B नहीं होकर के सी हो गया। यही हमारा अन्य अर्थ है, यही अन्य अर्थ है, यही हमारा विशिष्ट अर्थ है, ये विशिष्ट अर्थ है, यही विशिष्ट अर्थ है, ये सी होना। देखो, पहला पद, पहला पद ए, दूसरा पद बी और तीसरा अर्थ ये सी, विशिष्ट अर्थ दोनों शब्दों से। अब उसका जो तीसरा नया अर्थ होता है उसका उन दोनों शब्दों से कोई संबंध नहीं रहता। देखिए नकटा, नकटा में दो शब्द हैं, नाक और कटा हुआ। अब नाक और कटा हुआ है और इसका अर्थ क्या हुआ, बेशर्म। हम उस व्यक्ति को भी नकटा कह देते हैं जिसका नाक साबुत है, तो फिर कहने का अर्थ तो हमारा क्या हुआ, हम तो बेशर्म कहना चाहते हैं। अरे उसको दस बार समझा दिया वो काम नहीं करेगा और नकटा हो चुका है।
नकटा। अब इसमें नाक कटे होने का मतलब नहीं, नकटे का कहीं नाक जाकर के चेक करने लग जाए कि नाक तो कटा हुआ ही नहीं है। अरे नाक कटा हुआ कहां है, ये तो बहुरी समास है ना, उसका अर्थ तो बेशर्म है। दो गला, बताओ गले दो किसी के देखें क्या, एक गला और एक गला और हो, दो गले होते हैं क्या? ना, एक ही गला है। इसी गले से कभी तो कोई क्या बात कह दे और बाद में पलट करके फिर दूसरी बात कह दे, ये दो गला। अब दो हो गए, लेकिन इसका अर्थ क्या हुआ? गला दो नहीं है, गला एक ही है। दोहरी बात करने वाला। बा-, बारीकी समझिए, हम लोग देवी देवताओं को बहुरी माने बैठे रहते हैं। नो, हिंदी में बहुत बड़ी संख्या में ऐसे बहुरी समास है जिनमें दो शब्दों का कुछ अर्थ अलग है और ये उसका अर्थ तीसरा निकलता है। ये देखो सिर फिरा, सिर फिरा तो पहले भी इस पर बात कर चुके हैं। सिर फिरे का सिर कोई फिरा हुआ नहीं रहता, सिर बाकायदा धड़ पर ऐसे ही रखता है, लेकिन उसको सनकी को कहते हैं सिर फर। ये देखो दशानन, दश है आनंद जिसके। रावण के कितने आनंद? दस, बिल्कुल गलत बात है। अगर दस रावण के दस ही आनंद होते तो फिर ये बहुरी कैसे बनता? रावण के आनंद है केवल एक, रावण के एक ही आनंद है साहब, एक ही आनंद है इस रावण के। ये रावण का एक ही आनंद है। ये जो हम लोग पांच इधर बना देते हैं, पांच इधर बना देते हैं, सब कपोल कल्पित है। यह भाषा को, संस्कृत भाषा को नहीं समझना है, ये बहुरी समास को ही नहीं समझना है। अगर किसी के दशी आनन और उसको दशानन कह देते तो फिर बहुरी कहां बनता, वो तो द्विगु बन जाता। जैसे ये चतुर्भुज है, ये त्रिकोण है, ये रहा त्रिकोण, एक दो तीन, तीन कोण है, त्रिकोण है, तो ये तो द्विगु है, इसमें क्या बात है? जी हां, उसका आनन है एक, लेकिन हमारी भाषा में जिनकी सामर्थ्य को, उनकी ताकत को, शक्ति को अधिक बताने के लिए हमने ये प्रयोग किया, ब्रह्मा के लिए प्रयोग किया चतुरानन, यानी और सामान्य देवताओं की तुलना में वो चार गुना अधिक बुद्धिमान है। ये जो आनन है ना, इसी में तो हमारी इंद्रियां फिट हैं, आंख, कान, नाक, मुंह, ये सारा सारा का सारा ये आनन है, यही तो सारे शरीर में सबसे इंपॉर्टेंट है। तो हमने ब्रह्मा जी को अधिक शक्तिशाली बताने के लिए कहा चतुरानन। फिर उनके बेटे हैं शिव, ब्रह्मा जी के, उनको ब्रह्मा जी से भी अधिक बड़ा बताने के लिए कहा पंचानन, पंचमुख, वो शिव हैं। और शिव जी के बेटे हैं कार्तिकेय, कार्तिकेय को शिव जी से भी आगा बड़ा बताने के लिए कहा षडानन, उनके छह आनन बता दिए। तो हमारे रावण के जो लोग हैं उन्होंने कहा इनके चतुरानन है, पंचानन है, षडानन है, तो हमारा रावण है दशानन।
तो रावण की शक्तियों को और अधिक बताने के लिए ऐसा किया गया। ऐसा ही भुजाओं के बारे में हमारे विष्णु का चतुर्भुज, और हमारे आप देखो मूर्तियां और सारे हमारे कैलेंडर और ऐसे बन गए जैसे दो भुजाएं ऊपर और दो भुजाएं नीचे हो। चतुर्भुज ऐसे नहीं हुए, विष्णु ऐसे नहीं हुए। बात उसका आशय था कि उनकी दो भुजाओं में चार भुजाओं की ताकत थी, लेकिन वो भुजाएं उनकी दो ही थी। लेकिन हमने ये बना दिए, खूब ये खेल चला हमारे यहां पर। जब हमने भाषा को अच्छी तरह से नहीं समझा, हमने समास को अच्छी तरह से नहीं समझा, जो बात लक्षणा में कही गई थी उसको हमने अभिधा में पकड़ लिया और दशानन का अर्थ दशी आनन मान लिया, तो फिर तो भाई साहब नाक कटे हुए को भी नाक कटा हुआ मान लीजिए आप, और फिर दो गले को भी दो गला मान लीजिए। अगर नाक कटे हुए को कहते हैं कि नहीं नाक नहीं, नाक तो साबुत होता है, तो फिर वहां पर नाक कटे का वो अर्थ है ही नहीं। उसी प्रकार से दशानन का दस आनन वाला है ही नहीं। अब दशहरे पे आप मजे लेकर के दस दस जो है सिर रावण के बनवाइए, बनाइए और उनको जलाइए, वो अलग कहानी है। लेकिन भाषा की दृष्टि से दशानन में दस आनन नहीं है। ये विग्रह तो होगा दस आनन जिसके, लेकिन ये लक्षणा में कही गई बात है, इसका मतलब बहुत बुद्धिमान व्यक्ति, लेकिन वह फिक्स हो गया रावण के लिए और ये बहुरी हो गया। ऐसे ही देखिए चतुर्मुख चार मुख वो ब्रह्मा के लिए हो गया। ऐसे देखो चक्षुश्रवा, चक्षुश्रवा का मतलब है जो आंखों से सुनता है। हमारे यहां सांप को, अब सांप आंखों से नहीं सुनता, सांप तो सुन ही नहीं सकता, उसकी तो चमड़ी पर जो ध्वनि की तरंगें आती है उसकी पूरे शरीर पर, उससे वो अंदाजा लगा लेता है कि ये ध्वनि किधर से आती है और उधर देख लेता है। हम सोचते हैं कि सांप सुन रहा है और उसलिए सुना है, आवाज सुनी है तभी तो हमारी तरफ देख रहा है वो। नो, हमारे व्यक्ति ने सांप को मारपीट करके देखा, उसके आंख तो मिली और कान नहीं मिले, और हमने गलत ढंग से क्या सोच लिया कि वो चक्षुओं से सुनता है, चक्षु देखता भी और चक्षु से सुनता भी है, और हमने सांप को क्या कह दिया, चक्षु श्रवा, चक्षु से श्रवण करता है जो, सांप कह दिया। जी नहीं, उसका सांप का चक्षु से श्रवण करने का कोई संबंध नहीं, लेकिन वो चल पड़ा सांप के लिए। देखो मित्रों, ये सब वो हैं जिसमें ये जो शब्द कहे हैं, नाक और कटार, दो और गले और सिर है फिरावार, दश है आनंद, चार है मुख और चक्षु श्रवण का, इनका अर्थ निकलता ही नहीं, इसलिए इनका अर्थ अलग से निकला। ये रहा सी वाला अर्थ, ये सी वाला अर्थ है, ये वाला अर्थ है ही नहीं, इसलिए बहुरी समास है। बहुरी समास बहुत भाषा की बहुत उन्नत, रोचक, लक्षणा आधारित वो शक्ति है और जिसके आधार पर बहुरी समास बना है। आगे देखिए, बहुरी समास दो शब्दों का सीमित अर्थ होता है। जी हां, ए और बी का अर्थ सी नहीं होता, ए और बी होता है, लेकिन देखो ये तो कैपिटल ए है और कैपिटल बी और ये स्मॉल ए और बी है। इसका मतलब ए बी का अर्थ तो है, लेकिन वो अर्थ बहुत सीमित, छोटे अर्थ में हो, बहुत छोटे अर्थ में, सीमित अर्थ में, सीमित अर्थात ये समझिए केवल, जैसे चार पाई, जी हां चार पाई के चार पाए हैं, लेकिन केवल खाट, ये केवल खाट होगी। देखिए इसके उदाहरण देखिए आप, चार पाई, चार पाई के चार पाए हैं, ये बात सही है, लेकिन चार पाए औरों के भी है, लेकिन वहां नहीं कहकर के केवल खाट को कहेंगे चार पाई। देखो लंबोदर, जी हां गणेश जी को कहते हैं, उनका सचमुच उदर लंबा है, पिचका हुआ पेट आपने गणेश जी का कभी नहीं देखा होगा, उदर तो लंबा ही है, लेकिन जिसका भी उदर लंबा हो कहीं पर भी हमारे समाज में खूब है आजकल लंबे उदर वाले, लेकिन उनको लंबोदर नहीं कहते। क्यों? अर्थ सीमित हो गया। केवल गणेश जी, चार पाई, केवल खाट। नीरज देखो, जो नीर में जन्म ले, नीर में तो सैकड़ों चीजें जन्म लेती हैं, सिंगाड़ा भी तो नीर में जन्म लेता है, उसको नीरज क्यों नहीं कहते? क्यों? केवल कमल के लिए ठेका उठा है बस। केवल भाषा में जब केवल एक ही किसी चीज के लिए वह शब्द रूढ़ हो जाता है, निश्चित हो जाता है, फिक्स हो जाता है, दो दो से बना हुआ समास, बस वो भी बहुरी हो जाता है। आशुतोष, आशु यानी शीघ्र ही, तोष यानी संतुष्टि प्राप्त करे, जो शीघ्र ही संतुष्टि प्राप्त करे वो हमारे शिव हैं। हिमालय, हिम का आलय, ये पर्वत विशेष। तो देखिए हिम, हिम के तो बहुत से आलय हैं दुनिया में, बहुत से पहाड़ों पर हिम जमती है, बर्फ जमती है, लेकिन केवल सीमित हो गया भारत के उत्तर का जो, जो पर्वत है वो हिमालय, बस बाकी दुनिया के और हिमालय नहीं है। ऐसे पंचवटी, पांच वट वृक्षों का स्थान फिक्स हो गया। और वो महाराष्ट्र में एक पौराणिक स्थान है जहां राम ठहरे थे वनवास के समय, पंचवटी है। अब वहां चाहे 25 वट वृक्षों और चाहे एक भी वट वृक्ष ना हो, नाम फिक्स हो गया, सीमित हो गया, रूढ़ हो गया। ये पंचवटी, ये सब बहुरी समास है मित्रों। देखिए बहुरी समास में पहले तो आप देवी देवताओं को मान लीजिए, मना लीजिए इनको, ये सब बहुरी हैं, सब जानते हैं आप। मैं झटझट झटझट इनको बोल देता हूं, आप पहले से इनके बारे में परिचित हैं। देखो वज्रपाणी, जिसके पानी में हाथ में वज्र हो, वज्र एक खास प्रकार का दधीची की हड्डियों से, पौराणिक कथा दधीची की हड्डियों से बनाया हुआ एक बहुत ही कठोर धातु का हथियार था जो केवल इंद्र के पास था, इसलिए उसको कहते हैं वज्रपाणी, और ये इंद्र के लिए रूढ़ हो गया। शूलपाणी, जिसके हाथ में शूल हो, शूल यानी त्रिशूल, वो कौन है हमारे? वो शिव जी हैं। वीणा पाणी, जिसके हाथ में वीणा हो, वीणा हो तो कौन है? सरस्वती। चक्र पाणी, ये देखो पानी पानी से कितने बहुरी समास है। ये हमारी वज्र पाणी, शूल पाणी, वीणा पाणी, चक्र पाणी, तो जिसके हाथ में चक्र वो विष्णु है और कृष्ण है। मुरारी मुर राक्षस को जिसने मारा, रूढ़ हो गया, वो है हमारे कृष्ण। पंच शर, पांच है जिसके बाण, और वो हमारे कामदेव हैं। पुष्प धनवा, जिसका पुष्प, जिसका धनुष ही फूलों से बना हुआ है। देखिए क्या कल्पना है, धनुष और फूलों से, और बाण भी फूलों के। वो हमारे कामदेव है, क्या मीठी मार, क्या कोमल मार मारता है कामदेव, इसलिए उसको पुष्प धनवा कहा। और वक्रतुंड, जिसका तुंड, तुंड यानी मुख, जिसका मुख टेढ़ा है, युद्ध में गणेश जी का मुख टेढ़ा हो गया, इसलिए गणेश जी हैं। ये सब मित्रों देवी देवता हैं और ये सब बहुरी समास हैं। और देखिए आप, प्रथम शब्द अगर संख्यावाचक विशेषण है, किंतु विशिष्ट अर्थ निकलने के कारण द्विगु समास न होकर बहुरी है। ये हमारे समास का सबसे जटिल प्रश्न आ रहा है मित्रों। बस इसके बाद थोड़ा सा बहुरी के बाद में ये समास का प्रकरण खत्म हो रहा है, लेकिन सबसे सबसे ज्यादा जटिल है ये। ये परीक्षा में बहुत आता है और इसके कॉन्सेप्ट को समझ लेंगे तो फिर इस लड़ाई को हम जीत लेंगे। देखो ये पंचानन है, पंच आनन। तो पंचानन जो है इसमें शिव को कहते हैं। पांच आनन अभी बताया आपने, आनन पांच नहीं है, पांच होते तो द्विगु हो जाता, लेकिन पांच नहीं है, पांच आनन की शक्ति जिनमें है वो शिव है। ऐसे षडानन कार्तिकेय को कहते हैं, दशानन रावण को कहते हैं, और ये पंचशर बाण को कहते हैं, सहस्राक्ष इंद्र को कहते हैं, जिसके हजार आंखें हो। अब बताइए हजार आंखें हो सकती है किसी के? इंद्र को, इंद्र को कहते हैं सहस्राक्ष, इसमें सहस्र और अक्षी, अक्षी यानी आंख, और इसकी ई गायब होकर के ये सहस्र के साथ दीर्घ संधि हो गई, ये सहस्र और अक्षी, और ए इसका ए ए मिलकर के आ बन गया और ई गायब होकर के सहस्राक्ष हो गया। इंद्र को कहते हैं। बताइए अगर इंद्र के हजार आंखें होती शरीर में तो बताइए हजार आंखें कैसे तो दिखती, कपड़े पहनता कि नहीं हमारा इंद्र? ये अर्थ नहीं है मित्रों, आंखें दो ही थी। वह राजा था, राजा दो आंखों से नहीं देखता पूरे राज्य को। फौज, पुलिस, गुप्तचर, सिपाही, सब कर्मचारी, सब राजा की आंखें होती है, इसलिए राजा हजारों आंखों से राज्य को देखता। आज भी हमारे मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री, उनके पास पूरे देश की और प्रदेश की रिपोर्ट पहुंचती है और वो अलग-अलग कर्मचारी अलग-अलग जगह से रोज रिपोर्ट भेजते हैं कि आप देश में क्या हो रहा है, प्रधानमंत्री के पास रिपोर्ट होती है, और प्रदेश में क्या हो रहा है, हर मुख्यमंत्री के पास रिपोर्ट होती है। क्यों? ये सब कर्मचारी गुण, ये उसकी आंखें। यही बात राजा के साथ था सहस्राक्ष। ये त्रिलोचन है, तीन लोचन नहीं थे मित्रों, शिव जी के दो ही आंखें थी, ये दो ही थी आंखें। लोगों ने यों एक तीसरी आंख और बना ली। नो, ऐसा नहीं है। शिव के दो ही लोचन है, ये कोई आंख की जगह नहीं है यहां पर कि आंख आ जाए। दरअसल शिव में क्योंकि उन्होंने काम को जीत लिया था। इसलिए शिव में अन्य राजाओं की तुलना में, अन्य हमारे देवताओं की तुलना में, इस दुनिया को, इस संसार को देखने की जो दृष्टि थी, शक्ति थी, वो अधिक थी। इसलिए उनको त्रिलोचन कहा। तो त्रिलोचन का मतलब तीन आंखें नहीं, दो आंखों वाले देवताओं से अधिक बारीकी से इस दुनिया को, सत्य को देखने की क्षमता वाला देवता, वो त्रिलोचन है। ये त्रिलोचन है। और चतुर्भुज मैं बता चुका, दो ही भुजाएं हैं, लेकिन दो भुजाओं में विचार भुजाओं की ताकत है, विष्णु है। अब देखो, ये देखो चतुरानन, सप्तऋषि, चार आनन जिनके ब्रह्मा, और ये सात विशिष्ट ऋषि हमारे भारद्वाज, और ये त्रिपिटक, ये हमारा बौद्ध धर्म का ग्रंथ विशेष है, व्यक्तिवाचक संज्ञा है। त्रिवेणी गंगा यमुना सरस्वती का संगम स्थल है, एक विशिष्ट अर्थ है। नवग्रह और नवरात्र। देखो मोटी बात यह है, इन सब में पहला शब्द संख्या है। ये देखो पिछले में भी, इनमें भी पहला शब्द संख्या है। ये देखिए, पंच, षड, दश, पंच, सहस्र, त्रि, चतुर। क्या पहला शब्द संख्या आ जाने से हम इसको द्विगु कह सकते हैं? क्योंकि द्विगु समास में पहला शब्द संख्या होता है, लेकिन संख्या होने पर भी विशिष्ट अर्थ धारण करने लेने के कारण यह बहुरी समास है। यही बात आगे की बात है। यहां भी देखिए, यही यही बात है। यहां पर भी ये चतुर, सप्त, त्रि, त्रि, नव, नव, और ये सब के सब विशिष्ट अर्थ धारण करने के कारण ये सब बहुरी समास है। चतुरानन ब्रह्मा को कहते हैं। ये हमारे साथ विशिष्ट ऋषि थे भारद्वाज आदि, नाम फिक्स है वो कौन थे। और त्रिपिटक ये जो है एक विशेष ग्रंथ है हमारा बौद्ध धर्म का। और त्रिवेणी ये सरस्वती का संगम स्थल है, हमारा संगम है। और नवग्रह ये शनि मंगल आदि नौ ग्रह हैं, फिक्स हैं वो कौन कौन है। और नवरात्र भी चैत्र और आश्विन के बाद आने वाली नवरात्रियां, आज से नवरात्र शुरू नहीं कर सकते। चैत्र और आसोज उसी में नवरात्रियां होती, उन्हीं के लिए फिक्स है नवरात्र। इन सब में पहला शब्द संख्या होने के बावजूद विशिष्ट अर्थ धारण करने के लेने कारण ये द्विगुण नहीं होकर के बहुव्रीहि है। ये देखो, इन सब में फिर संख्या है। अष्टाध्यायी, पाणिनि की व्याकरण जिसके आधार पर मैं आपको ये व्याकरण प्रस्तुत कर रहा हूं, अष्टाध्यायी पुस्तक का नाम है, उसके आठ अध्याय हैं, लेकिन अष्टाध्यायी में कोई भी आठ अध्याय वाली किताब को अष्टाध्यायी नहीं कहेंगे, फिक्स हो गया वो पाणिनि की पुस्तक की अष्टाध्यायी। पंजाब देखो, पांच आब, आब यानी पानी, नदियां, पांच आब का क्षेत्र ये पंजाब है। जितना भी ऐसा दो शब्दों से मिलकर बहु जो व्यक्तिवाचक संज्ञाएं बनती है, दो शब्दों से, पंजाब व्यक्तिवाचक संज्ञा, प्रदेश का नाम है, सबके सब बहुरी होते हैं। ये देखो बारह सींगा, बारह सींग वाला हरिण, अब ये बारह सींग नहीं, उसके चौदह भी हो सकते हैं, दस भी हो सकते हैं, लेकिन कहते हैं बारह, तो बारह का मतलब वहां बारह नहीं है। तो पंचामृत देखिए, ये पंचामृत दूध, दही, घी, पांच अमृत है, दूध, दही, घी, शक्कर और शहद, ये पांच चीजें और इनका मिश्रण विशेष होता है, उसको कहते हैं पंचामृत में और कोई कुछ भी नहीं डाल सकते। ये तिरंगा तीन रंगों का भारत का राष्ट्रध्वज, बताइए कोई कपड़ा, कोई व्यक्ति तीन रंग का कपड़ा पहन के आए तो ये नहीं कह सकते तिरंगा, नो, तिरंगा भारत का राष्ट्रध्वज है। कुछ भी हो जाए हम तिरंगों को नहीं झुकने देंगे, तिरंगे की आन बान के लिए मर मिटेंगे। वो तिरंगा कौन है? वो राष्ट्रीयता का प्रतीक, एक चिन्ह है हमारा, विशिष्ट अर्थ धारण कर लिया उसने। त्रिफला देखो, हरड़े, बहड़े और आंवला, ये तीन जो है, इन तीनों फलों का जो समाहार है, इनका मिश्रण, उसको त्रिफला कहते हैं। ये आयुर्वेद का एक बहुत प्रसिद्ध हमारा चूर्ण होता है, दवा होती है। त्रिफला आंखों में भी काम काम करता है, पेट में बहुत अच्छा काम करता है। हरड़े, बहड़े, आंवला, ये तीन प्रकार के फल हैं। अब अब बात ये, अगर किसी प्लेट में केला, अमरूद और आम रखें, तीन फल रखें, केला, अमरूद और आम, क्या आप कह सकते हो कि त्रिफला उठा लाओ? क्यों? कह दो ना, त्रिफल है ना, तीन फल है ना। नो, त्रिफले का टेंडर किसके नाम खुल गया? इसके नाम खुल गया, ये हरड़े बहड़े आंवले के नाम पर। ये बहुरी समास है मित्रों, जबकि पहला शब्द संख्या है। दुमुई देखिए, दुमुई, सांप के दो मुंह होते हैं, हैं कुछ सांपों के, वो दुमुई सर्प की एक जाति विशेष है, एक जाति विशेष। अब किसी के भी दो मुंह उसको नहीं कहते, सांप की जाति विशेष है उसको। अब ये द्विगु नहीं है, ये भी बहुरी है। देखिए, और षटपद, भौरे को कहते हैं षटपद, और षटपद का कीड़ा विशेष भ्रमर। छह पांव वाले और बहुत से कीड़े मकोड़े हैं, लेकिन भौरे के लिए फिक्स हो गया षटपद। त्रिशूल, तीन शूलों का समूह, शिव का हथियार है। ये सब संख्या है मित्रों। मैं खास बात बहुरी में बता रहा हूं, यहां पर एक पूरा ग्रुप आपके सामने बना के प्रस्तुत कर रहा हूं, जिसमें पहला शब्द संख्या है और ये कोई भी द्विगु नहीं है, ये सब बहुरी है क्योंकि अर्थ इसका विशिष्ट है। ये देखो त्रिशूल, षड दर्शन, हमारे छह दर्शन है, मीमांसा, न्याय, सांख्य, योग, वैशेषिक, ये छह प्रकार के जो दर्शन है, छह, पांच और एक छह, छह दर्शन, उसको षड, वो फिक्स है। मीमांसा, योग, सांख्य, न्याय, वैशेषिक, ये सब दर्शन। सहस्रानन, सहस्रानन शेषनाग को कहते हैं। अब कोई गिनती थोड़ी है उसकी, कोई काफी कुछ ज्यादा फन होते हैं सहस्रानन। अष्टछाप, अब देखिए फिक्स है वो अष्टछाप। सूरदास के आठ जो कृष्ण भक्त हुए, सूरदास आदि जो उसमें है, वो अष्टछाप है। त्रिशंकु, अयोध्या का एक राजा विशेष था, उसमें भी त्रि लगा हुआ है, विशिष्ट अर्थ है त्रिशंकु राजा विशेष। पंचशील, आप देखिए भारत की हमारी पंचशील की जो नीति थी, हमारी विदेश नीति, पंच उसमें भी संख्या डाला हुआ है, लेकिन वो विशिष्ट अर्थ है भारत की विदेश नीति पंचशील की, तो विशेष नीति हो गई। छमाई, हमारी मृत्यु हो जाती किसी की तो उसके छह माह के बाद में हम लोग जो कर्म करते हैं उसको छमाई कहते हैं। अब वो विशिष्ट अर्थ धारण कर लिया कि हम, हमारे दादाजी की छमाई फला तारीख को है, तो वो छमाई एक विशिष्ट अर्थ धारण कर गया एक विशिष्ट कार्यक्रम के लिए। और देखिए आप दो गला, इसमें सब में संख्या है, दो गला, चौपाल, दुमुहा, चारपाई, पंचांग, सप्तर्षि, चौ सप्तशती और चौमासा और चौपाई, ये सब के सब बहुरी समास है। क्यों? दो गले वाला व्यक्ति, इसका तीसरा अर्थ निकला अपनी बात पर न टिकने वाला। चौपाल गांव का सार्वजनिक स्थल है, चार तो उसके पाल है ही, दूमा दो मुंह लेकिन दोहरी बात करने वाला। चारपाई खाट को कहते हैं। और ये पंचांग है, ज्योतिष की एक पुस्तक विशेष है, उसको पंचांग कहते हैं। उसके पांच अंग होते हैं, लेकिन बस पंचांग ज्योतिष की। सप्तशती सात सौ छंदों का काव्य विशेष है, भले उसमें दो सौ तीन सौ, लेकिन सप्तशती कहते हैं। और उसी का बिगड़ का रूप बना है सतसई। चौमासा, चार मास का समूह, कोई भी चार मास नहीं, आषाढ़, श्रावण, भाद्रपद और आश्विन। आषाढ़, श्रावण, भाद्रपद और आश्विन, ये चार ही फिक्स हैं नाम इनके। चौमासा द्विगु समास नहीं है, बहुरी समास है। और चौपाई, ये चौपाई चार चरण का छंद है। चार चरण के छंद तो बहुत से हैं, लेकिन सिर्फ चार पद वाला चौपाई का नेम फिक्स हो गया। चार तो रोला के भी चार हैं, तो और दूसरे समासों के भी हैं। हमारे हरिगीति का, गीति का, इनके चार चार चरण हैं, उनको चौपाई क्यों नहीं कहते? फिक्स हो गया ना चौपाई एक के लिए ही। ये चहुमुखी देखिए, तो राजस्थान का चहुमुखी विकास हो रहा है, उत्तर प्रदेश का चहुमुखी विकास हो रहा है। चहुमुखी चार मुख है क्या? नो, चहुमुखी का अर्थ है समग्र। छप्पै, छह पद, ये भी एक, ये भी हमारा एक, एक छंद है, छप्पै उसको कहते हैं। कुंडली, जो कुंडलिया छंद है उसमें भी छह पद होते हैं, लेकिन कुंडलिया कुंडलिया, छप्पा छप्पा है। तीस मार खा लो, शूरवीर को कहते हैं। कोई तीस को मार करके खाए, ऐसा कुछ नहीं है कि उसने तीस को मार के खाने वाला हो। सप्तपदी, ये देखिए सात पद, हम कहते हैं सात फेरे, सात फेरे नहीं है, फेरे हमारे चार चार ही लेते हैं। फिर ये सात फेरे क्या हैं? सात वचन है जो वर और वधु दोनों मिलकर के लेते हैं। उसमें शब्द है पद, ये ये हमारा पद है, सात पद। पद का अर्थ है वही शब्द वचन, पद में अर्थ होते हैं। तो सप्त पद है, इसमें चार पद और तीन पद मिलाकर के सात पद, ये हिंदुओं की विवाह पद्धति है। अद्वितीय, इसका अर्थ है, इसमें भी दो शब्द है, दो न हो जिसके बराबर। अद्वितीय का मतलब क्या हुआ होगा बाबा कोई दूसरा, लेकिन निराले के अर्थ में कहते हैं ये तो भाई इसने अद्वितीय काम किया। विशिष्ट है, ये भी बहुरी। चौकन्ना, चौकन्ने की क्या, देखो वहां जा रहे हो तुम, चौकन्ना रहना। चौकन्ने का मतलब दो कान तो ये, दो कान और लगा लेना, नो।
चौकन्ने का अर्थ है सजग रहना, चार कान नहीं है। तो फिर पहली बात चौ, ये द्विगु समास नहीं है, और चार कान का है मतलब नहीं, कान तो रहने दो ही रहने, लेकिन ज्यादा सजग हो जाना है, ये बहुरी समास। और देखिए आप, ये ये विशिष्ट अर्थ रखने वाले समास, संख्या वाले खत्म हो गए। देखो नीरज, नीरज कमल को कहते हैं, नीर में जन्म लेता है लेकिन विशिष्ट अर्थ है कमल को। हिमालय पहाड़ विशेष हो गया, हिम के आलय वाला कोई नहीं, हमारा फ्रिज भी हिम का आलय है, उसमें भी बर्फ का स्थान है, लेकिन उसको नहीं कहते। हिमालय हमारे उत्तर का पहाड़ विशेष। हिमाद्रि भी उसी को कहते हैं, अद्रि पहाड़ को कहते हैं। गुरुद्वारा देखो, गुरु का द्वारा, किसी भी गुरु का द्वारा, किसी भी गुरु के यहां पर घर पे जाकर के आप शिक्षा ग्रहण करें, वो गुरुद्वारा नहीं कहलाएगा। हमारे सिख भाइयों का जो धार्मिक स्थान है उसको गुरुद्वारा फिक्स हो चुका है नाम, इसलिए बहुरी समास है गुरुद्वारा। वसुंधरा, वसुम रत्नों को कहते हैं, रत्नों को धारण करने वाली पृथ्वी, वसुंधरा फिक्स है और वो पृथ्वी को ही कहते हैं। और कोई रत्नों को धारण करने वाली स्त्री को वसुंधरा नहीं कहेंगे। रत्न गर्भा पृथ्वी को ही कहते हैं, रत्न गर्भा। ऐसे रत्नाकर समुद्र को ही कहेंगे, रत्नों का आकर वो रत्नाकर, वो भी बहुरी है और रत्न गर्भा भी बहुरी है। रत्न और भी तो किसी का हो सकते हैं ना, केवल पृथ्वी के लिए फिक्स हो गया। गुरुमुखी, अब बताओ गुरु का मतलब गुरु के मुंह से निकलने वाली ना, पंजाबी की लिपि का नाम है, लिपि तो हाथ से लिखी जाती है, उसका मुख से क्या संबंध है? तो लेकिन नाम पड़ गया गुरुमुखी और अर्थ निकला लिपि, ये बहुरी समास। दिगंबर, दिख है अंबर जिसकी, दिख यानी दिशाएं, दिशाएं जिसकी वस्त्रों, अरे भाई दिशाएं भी किसी की वस्त्र हो सकती हैं क्या? लेकिन हमारे नंगे को नंगा नहीं कहा, ये हमारी संस्कृति की विशेषता। नंगे को भी कपड़े पहना दिए, दिशाओं के ही पहना दिए, इसलिए नंगे को दिगंबर कहा। दिगंबर हमारे जैन साधु हैं, जैन धर्म का संप्रदाय है, ये भी दिगंबर है, और नंगे को भी कहते हैं और शिव को भी कहते हैं दिगंबर। ये सब बहुरी है तीनों ही अर्थों में। ये अनुमति देखो मित्रों, मैं खास तौर से आपको ये बात बताना चाह रहा हूं, इन चार, ये चार समास मैंने एक साथ इकट्ठे किए हैं। देखो इन चारों में क्या खास बात है, चारों में क्या खास बात है देखिए, चारों में उपसर्ग है साहब, अनु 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 प्रति, और ये अव्ययी भाव समास नहीं है, ये सब बहुरी समास है। क्यों? पहले भी चर्चा हो चुकी है। देखो अनुमति का अर्थ है मति के अनुसार, मति के बुद्धि के अनुसार, लेकिन ये तो अर्थ होता ही नहीं। मुझे कमरे से बाहर जाने की अनुमति दीजिए तो बुद्धि के अनुसार दीजिए, ये अर्थ नहीं है। आज्ञा दीजिए, विशिष्ट अर्थ हो चुका आज्ञा, तो जो हम मति का कोई अर्थ ही नहीं रहा। जब इन शब्दों का वो अर्थ नहीं रहे, कोई अन्य अर्थ धारण कर ले, तो वही तो बहुरी समास होता है।
अनुचर, अनुचर का अर्थ है पीछे पीछे चलने वाला। पहले सेठ साहूकार आगे यात्रा करने के लिए आगे आगे चलते रहते थे और उनके खाने पीने का सामान लद करके उनके पीछे पीछे नौकर उनके पीछे पीछे चलते थे। आगे मालिक और पीछे नौकर, उनको कहते थे अनुचर, वो हमेशा पीछे चलता था। आज अनुचर का ये पीछे चलने वाला अर्थ रहा ही नहीं। आज नौकर है, वो चाहे घर में आपके काम कर रहा हो, आपके पीछे कहां चल रहा हो, लेकिन उसको अनुचर कह देते हैं। तो इसका अर्थ विशिष्ट हो गया, अनुचर का अर्थ हो गया सेवक, पीछे चलने वाला अर्थ नहीं रहा, ये अर्थ नहीं रहा, ये अर्थ हो गया, ये अर्थ नहीं रहा, ये अर्थ हो गया। अनुकूल, कूल की ओर, किनारे की ओर, बताया था पहले आपको, किनारे किनारे से निकल, नदी से, नदी की धारा से निकलकर जो किनारे की ओर आ रहा है वो अनुकूल है। अनुकूल ये अर्थ रहा ही नहीं, ये व्यक्ति मेरे अनुकूल है और वो मेरे प्रतिकूल है। अनुकूल यानी मेरे अनुसार, मेरे समर्थन में, मेरा समर्थन करने वाला, मदद करने वाला। प्रतिकूल यानी मेरे विरुद्ध, मेरे खिलाफ जाने वाला। तो देखो ये अनुकूल और प्रतिकूल, इनमें कूल का अर्थ गायब हो गया, किनारे की ओर और किनारे से विपरीत ये अर्थ ही गायब हो गया। इनका अर्थ हो गया समर्थन में या पक्ष में, यह अनुकूल का अर्थ हो गया और प्रतिकूल का अर्थ हो गया विरुद्ध। देखो कैसे उपसर्ग लगे होने के बावजूद इन शब्दों के अर्थ विशिष्ट हो जाने के कारण ये अव्ययी भाव समास नहीं रहे और ये बहुव्रीहि समास हो गए। कोई भी समास, चाहे वो अव्यय उपसर्गों से बनता हो, अव्ययों से बनता हो, चाहे वो हमारा तत्पुरुष हो और चाहे वो कर्मधारय हो, चाहे द्विगु हो, अगर उसने अर्थ विशिष्ट धारण कर लिया है तो वो इनकी कैटेगरी से निकल करके बहुव्रीहि समास में चला जाता है। यही तो बहुव्रीहि है, अलग से बालों को इकट्ठा करना मुख्य फसल के कटने के बाद। ये देखो राजपूत, देखो एक है राजपुत्र, ये राजपुत्र है, इसका अर्थ यही होता है राजा का पुत्र, और ये तत्पुरुष है। राजपुत्र भोजन कर रहा है, राजा का पुत्र भोजन कर रहा है, वो राजा का बेटा है, लेकिन राजपूत राजा का पूत थोड़ी है। अब राजा ही नहीं रहे, लेकिन फिर भी राजपूत है हमारे भाई। तो राजपूत भाई एक जाति विशेष के अर्थ में है, अब वो राजा के पूत के अर्थ में है ही नहीं। राजपूत में राजा के पूत का अर्थ नहीं रहा, एक जाति विशेष का अर्थ हो गया। इसलिए राजपूत में बहुव्रीहि समास है और राजपुत्र में तत्पुरुष है। निशाचर, क्या अर्थ होता है इसका? रात्रि में विचरण करने वाला। हम भी तो रात को, रात्रि को विचरण करते हैं, खूब काम करते हैं, द-, दस ग्यारह बारह बजे तक आते हैं, दस। अब बताइए, हम तो निशाचर नहीं कहलाते, क्यों? निशाचर का अर्थ ये रहा ही नहीं, रात्रि में चलने वाला नहीं रहा। निशाचर का अर्थ हो गया चोर, राक्षस या उल्लू। उल्लू रात को ही जो है उड़ता है, उसको दिखाई देता है। राक्षस और चोर ये सब के सब रात्रि को काम करते हैं, इसलिए ये हो गया निशाचर।
और देखिए आप, महावीर महान है जो वीर, महावीर स्वामी हनुमान के लिए भी काम में आते हैं, महावीर स्वामी महावीर है। प्राप्तोदक, देखो यहाँ ये पहले हम संधि में पढ़ चुके हैं, प्राप्त है उदक, जिसको उदक जल को कहते हैं। वह गाँव विशेष जहाँ वर्षा हो गई हो, या वह मृतात्मा जिसके बेटे पोतों ने उसको जल दे दिया हो, उसको दोनों को मृतात्मा दोनों को प्राप्तोदक कहते हैं। और इसका विशिष्ट अर्थ होने के कारण प्राप्तोदक बहुरी समास। कनफटा, कनफटे हमारे नाथ संप्रदाय के लोग होते हैं, कान फटवा लेते हैं और उसमें पहन लेते हैं, वो कनफटा जोगी, वो देखिए कनफटा। तो ये एक नाथों का संप्रदाय विशेष। कटघरा काठ का घेरा, कोई भी काठ का घेरा नहीं, न्यायालय में जो गवाह देने की जगह हो, कोई भी काठ की लकड़ी का बना ले वो कटघरा नहीं कहलाएगा, वो विशेष अर्थ है। लोग कहते हैं ना मैं तेरे को कटघरे में खड़ा कर दूँगा, कटघरे में खड़ा करने का मतलब न्यायालय में मैं तुम्हारे खिलाफ जो है वाद प्रस्तुत कर दूँगा। महाकाव्य देखो, महान है जो काव्य, काव्य का भेद विशेष जिसमें कथा लंबी हो, अनेक छोटी छोटी कथाओं से मिलकर बड़ी कथा हो। रामचरितमानस महाकाव्य है, कामायनी महाकाव्य है, तो वह एक प्रकार है काव्य का। सिर फिरा हमारे पहले आ ही चुका। लोकसभा देखो, लोक की सभा का तो अर्थ होता है लोगों की सभा, लोक यानी लोग, जी नहीं, कहीं भी लोगों की सभा हो रही इसको लोकसभा नहीं कह सकते। विशिष्ट अर्थ है, टेक्निकल अर्थ हो गया ये। जो टेक्निकल अर्थ होते हैं वे सब बहुरी समास है। ये भारतीय संसद का जो निम्न सदन है, बट उच्च सदन तो राज्यसभा है, तो राज्यसभा भी बहुरी समास है और लोकसभा भी बहुरी समास है, क्योंकि इनका विशिष्ट अर्थ है, टेक्निकल अर्थ है। अब देखो ये श्वेत पत्र, वस्तु स्थिति बताने वाला सरकार को विरोधी पक्ष कहता है इस पर श्वेत पत्र जारी कीजिए, इसमें बेईमानी हुई है, बताओ, वो बेईमानी साफ कीजिए। वो कोई श्वेत थोड़े होता है पत्र, उस पर भी कुछ न कुछ लिखा ही रहता है, लेकिन उसका टेक्निकल नाम रख दिया श्वेत पत्र। मक्खी चूस को, मक्खी को चूसता है क्या बाबा, वो कंजूस को कहते हैं। मक्खी को कोई चूस करके, और इतनी भी कोई कंजूस होते हैं क्या, लेकिन कंजूस को बना दिया। सहृदय देखो, हमारे साहित्य में होता है सहृदय लोग, सहृदय लोगों को ही कविता का रस मिलता है, नाटक का आनंद मिलता है। सहृदय तो सभी के है, सभी के हृदय है, सहृदय, हृदय सहित, ये अर्थ नहीं है। अर्थ है संवेदनशील, जिसमें संवेदना हो, भाव, जो दूसरे कविता की भावों को समझने की क्षमता रखता हो। चलता पुर्जा, चालाक, मशीन में, घड़ी में यह है और इसमें कोई पुर्जा चल रहा हो उसको, या मशीन में कोई चलता पुर्जा, उसको चलता पुर्जा कहते हैं, जी नहीं, चालाक को कहते हैं, बहुत चलता पुर्जा है, ये सब काम करवा लाएगा, तो वहाँ पर पुर्जे का अर्थ नहीं रहा। सफेद पोश, सफेद कपड़े, अरे भाई नौकरशाह राजनेता, वो सफेद कपड़े, वो किसी भी तरह के कपड़े पहन ले वही कहलाएँगे। और दूसरा कोई व्यक्ति साधारण आदमी सफेद कपड़े पहन ले, वो सफेद पोश नहीं कहलाएगा।
तिलांजलि, देखो तिलों की अंजलि। हमारे हिंदुओं में जब किसी की मृत्यु हो जाती है तो क्रियाकर्म कराते समय काले तिलों की अंजलि दी जाती है, ताकि प्रेत उससे प्रसन्न हो जाएं और वो उस स्थान को छोड़ के चले जाएं। हम ये चाहते हैं कि मृत्यु के बाद में वो प्रेतात्मा हमारे घर के आसपास को छोड़ करके प्रेत लोक में पहुंच जाए। हम छुटकारा चाहते हैं। यही तिलांजलि का अर्थ हो गया। उसने जर्दे को तिलांजलि दे दी, तो उसने जर्दे की पुड़िया को कोई काले तिलों की अंजलि थोड़ी दी, अंजलि यानी आंदला दोहा, ये थोड़ी दिया है, छोड़ दिया उसने, जर्दा छोड़ दिया, बस। ये तिलांजलि देखो, ये बहुरी समास है, तिलों की अंजलि दोहा त्याग देना। देखो सोचिए, बारीकी सोचिए, जिन दो शब्दों का जो अर्थ वह नहीं रह गया जो उनका अर्थ होता है, तीसरा अर्थ निकल गया, वो है बहुरी समास। और देखिए समास सफल, देखो सफल कामयाब, आप अपने परीक्षा में सफल हो जाएंगे, निमंत्रण पत्र मिलेगा आपको, सरकार की ओर से एक आदेश मिलेगा, क्या फला तारीख को इस जगह कार्यालय में सेवा ग्रहण करें, पदभार ग्रहण करें, आप सफल हो गए, फल मिल गया, आपने मेहनत कर रहे हैं ना आप, यह है सफल। अब यहां पर कोई फलों की टोकरी थोड़ी पहुंचेगी आपके घर पर, फलों की टोकरी थोड़ी मिली है आपको। सफल का मतलब है कामयाब होना, उत्तीर्ण होना, ये ये है, ये अर्थ होता है इसका। फल वल से कोई मतलब नहीं है इसका। लिखा है फल और फल नहीं। ऊट पटांग देखिए, ऊंट पर टांग, एक टांग नीचे और एक टांग ऊंट पर हो, इसको कहते हैं ऊंट पर टांग से बना ऊट पटांग। क्या ऊट पटांग बातें कर रहे हो आप? ऊट पटांग का मतलब बेतुका, ऊंट ऊंट से कोई मतलब नहीं। पतझड़, पत्ते झड़ना, पत्ते तो कभी भी झड़ते ही रहते, लेकिन नहीं, एक ऋतु विशेष का नाम है पतझड़। तटस्थ, देखिए तटस्थ बहुरी समास है, सोचना पड़ेगा, तटस्थ बहुरी समास है। यह है तट, नदी है, और आप ये धारा बह रही है इधर, और आप न तो इधर की तरफ है न इधर की तरफ है, आप यहां तट पर खड़े हैं, आप तट पर स्थ, स्थ यानी स्थित, यह अर्थ है तटस्थ का। न तो इस धारा की इधर की तरफ है न इधर की तरफ, मैं तो इस मामले में तटस्थ हूं। तो आप किसी किनारे पे थोड़ी खड़े हैं। जब आप कह रहे हो मैं तटस्थ हूं तो आपके दिमाग में कोई किनारा होता है क्या? नहीं होता, निष्पक्षता का भाव होता है। तो इसका अर्थ हो गया निष्पक्ष, तटवट नहीं। और गगनचुंबी, गगनचुंबी इमारत है, क्या वो गगन को चूमती है? क्या गगन तो शून्य है, उसको कोई चूमा जा सकता है? लेकिन कहते गगनचुंबी, अर्थ क्या हुआ? बहुत ऊंचा, बहुत ऊंची इमारत, गगनचुंबी इमारत। तो देखिए गगनचुंबी भी बहुरी समास है, इसमें गगन को चूमने का अर्थ नहीं है, बहुत ऊंचाई बताने का अर्थ है। आप देखिए यहां पर ये निर्जन, निर्जन का अर्थ जहाँ जन नहीं हो, नो सुनसान को कहते हैं। होंगे दो चार पाँच लोग, ऐसी क्या बात है। ऐसे अनाथ, जिसका सहारा न हो, बेसहारा, उसको कहते हैं। जितेंद्रिय, जिसने इंद्रियों को जीत लिया हो, कामना से रहित हो गया हो, बहुरी समास है। नकटा, बेशर्म, पहले अपन बात कर चुके। प्रज्ञा चक्षु बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रज्ञा यानी बुद्धि, चक्षु यानी आँख, जिसकी बुद्धि की आँखें हो। किसी की बुद्धि की आँखें नहीं होती, आँखें तो जैसी होती यही होती है। लेकिन अंधे को कहते हैं प्रज्ञा चक्षु। अंधे को अंधा नहीं कहते, ये कल्चर का सवाल है। उसको चक्षुहीन नहीं कहते, जबकि वो चक्षुहीन है, उसको प्रज्ञा चक्षु कहते हैं। भाई तुम्हारी बुद्धि की आँखें। उधेड़ बुन देखो, उधेड़ना या बुनना, वैसे तो द्वंद्व समास है, उधेड़ बुन, उधेड़ना या बुनना, लेकिन जब कहते हैं मुझे क्या पता तुम्हारे मन में क्या उधेड़ बुन चल रही है। उधेड़ बुन का मतलब तुम्हारे भीतर क्या सोच विचार चल रहा है, कोई क्या उठापटक चल रही है, क्या तुम्हारे मानसिकता में विचार चल रहे हैं, वो है उधेड़ बुन। विशेष अर्थ हो गया। विषधर, अरे विष को तो धारण करने वाले बिच्छू भी तो है। सैकड़ों और जंतु हैं जो विष को धारण करते हैं, नहीं कहते उनको। ठेका किन के लिए उठ गया? सांप के लिए। या हमारे शिव जी ने भी जहर पी लिया था, इसलिए शिव विषधर का अर्थ है शिव या सांप, और दोनों ही बहुरी समास। शाखा मृग परीक्षाओं में आता रहता है। शाखा मृग, मृग तो जानते हैं, मृग जानते हरिण को, हिरण नहीं, हरिण। शाखाओं में दौड़ने वाला हरिण, शाखाओं में कोई हरिण दौड़ता है क्या? हरिण तो नीचे धरती पे दौड़ता है। बंदर को कहते हैं। बस आप देखिए, शब्द तो है शाखा और मृग, और अर्थ निकल गया बंदर। देखो ये जितने और है आगे योगरूढ़ शब्द, जो लोग समझना चाहते हैं बहुत गहरी व्याकरण में, जितने भी योगरूढ़ शब्द होते हैं, योगरूढ़ शब्द वे होते हैं जो दो शब्द मिलकर के उनका एक विशिष्ट रूढ़ार्थ बन जाता है। वे सब के सब बहुरी समास होते हैं मित्रों। और देखिए दो शब्दों से बने व्यक्तिवाचक संज्ञाएँ, वो बहुरी समास होती है। व्यक्तिवाचक संज्ञाएँ हम ज़्यादा आसानी जानते हैं। देखो ये सूची देखिए व्यक्तिवाचक संज्ञाओं। हिमालय बहुरी समास है। मंदोदरी, जिसका उदर मंदो दुबली पतली, वो है रावण की पत्नी। रामायण, राम का है अयन मार्ग, पुस्तक विशेष का नाम है, ये व्यक्तिवाचक संज्ञा। महाभारत पुस्तक विशेष है। हितोपदेश पुस्तक है। ब्रह्मपुत्र नदी है। ताजमहल भवन है। राजस्थान एक प्रदेश है। उत्तर प्रदेश एक प्रदेश है। भूदान एक आंदोलन का नाम है। अष्टाध्यायी पुस्तक है। सुधाकर चंद्रमा को कहते हैं और दिनकर सूरज को कहते हैं। सब की सब ये व्यक्तिवाचक संज्ञाएँ हैं।
ये किसी के लिए विशिष्ट है और ये सबके सब बहुरी समास है। क्यों? ये किसी एक के लिए फिक्स हो जाने के कारण, विशिष्ट अर्थ धारण करने लेने के कारण बहुव्रीहि समास है। तो जब कभी आपके मन में यह हो कि ये तो व्यक्तिवाचक संज्ञा है, तो फिर समास कौन सा है? ये बहुव्रीहि समास है। ये देखिए यहां और देख लीजिए, स्पष्टता देखिए आप, ये द्विगु समास है और ये बहुव्रीहि समास है। इसको और समझ लीजिए, ये त्रिभुज है और ये त्रिवेणी है। अब देखो ये तीन भुजाओं का आकार का, ये तीन भुजाओं के आकार का है, एक दो तीन, ये द्विगु समास है। और ये त्रिवेणी, गंगा यमुना और सरस्वती, और कोई भी तीन नदियां कहीं भी मिले वो त्रिवेणी नहीं है। गंगा यमुना संगम, हमारा जो संगम प्रयागराज में, वही फिक्स हो गया, वही त्रिवेणी कहलाएगा। ये देखिए नौ लखा, नौ लाख रुपए का हार, नौ संख्या है इसमें। और ये देखिए नवग्रह, यहां भी नौ है और यहां भी नौ है, लेकिन ये शनि मंगल आदि फिक्स हो जाने के कारण ये बहुव्रीहि समास है, ये बहुव्रीहि समास है। और ये हमारा नौ लखा हमारा संख्यावाचक होने के कारण ये द्विगु समास है। आगे देखिए, ये पंसेरी है, पांच सेर का बाट फिक्स है, द्विगु समास है। और ये पंचवटी बहुव्रीहि समास है, ये विशिष्ट स्थान हो गया। पंसेरी तो कोई भी हो सकती, ये भी हो सकती, वो भी हो सकती, जो भी पांच सेर का वजन हो। पंचवटी कहीं भी नहीं हो सकती, एक ही जगह का नाम है, बहुव्रीहि है। दो मंजिला तो कोई भी दो मंजिल की इमारत हो सकती है। और देखो दो पहिया कोई भी दो पहियों का हो सकता है, ये सब के सब द्विगु है। और ये देखो त्रिफला, ये बहुव्रीहि है, क्योंकि इसमें अर्थ विशिष्ट हो गया। ये तो कोई भी दो मंजिल और कोई भी दो पहिया वाहन है। आगे देखिए शताब्दी, शताब्दों का समूह, सौ वर्षों का, बिल्कुल कोई भी सौ वर्ष हो सकते। और ये अष्टाध्यायी, ये भी, तो देखो मित्रों ये भी संख्याएं हैं और ये भी संख्याएं, लेकिन ये सामान्य अर्थ होने के कारण ये द्विगु समास है और विशिष्ट अर्थ धारण करने के कारण ये बहुव्रीहि समास है। ये मैं आपको फिर से दोबारा इसलिए आपके सामने रख रहा हूं क्योंकि संख्या दोनों में आएगी, दोनों में ऑप्शन आएगा, ये द्विगु है या बहुव्रीहि। ये पहचान की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसलिए कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखिए। अगर उसका विशिष्ट अर्थ है तो बहुव्रीहि है, भले हो संख्या, और अगर विशिष्ट नहीं, खुला अर्थ सामान्य अर्थ है तो द्विगु है। ये देखो एक ही पद और समास दो। देखो गोदान, गोदान में गाय का दान तत्पुरुष है, गाय का दान, दादाजी की मृत्यु के समय हमने गोदान किया, गाय का दान दे दिया, पंडित जी का कहा कि भाई एक गाय जो है आपको दे देंगे। और गोदान देखो प्रेमचंद का उपन्यास, मैंने गोदान पढ़ लिया है, ये बहुव्रीहि समास विशिष्ट अर्थ है। देखिए सिर दर्द, पहले बता चुके आप, सिर दर्द का एक तो सिर में दर्द है, तो मेरे सिर दर्द हो रहा है, सिर में दर्द हो रहा है, और एक आज सुबह से सिर दर्द हो रहा है, ये तो है हमारा तत्पुरुष, और इस व्यक्ति का व्यवहार मेरे लिए सिरदर्द बना हुआ है, यह है बहुव्रीहि, परेशानी के अर्थ में। देखो एक ही समास, और देखिए आप, चतुर्भुज चार भुजाओं का द्विगु है, इस चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। और ये चार भुजाओं वाला देवता मेरे कस्बे में चतुर्भुजी का मंदिर बन रहा है, यहां पर यह बहुरी है। ये देखे आजकल, वह आजकल में आएगा, या तो आज आ जाएगा या कल आ जाएगा, तो आज या कल द्वंद्व समास है। और देखो आजकल के बच्चे बताए मोबाइल के आदी हो चुके हैं। अभी आजकल कौन से, जो आज पैदा हुए या कल पैदा हुए, वो बेचारे बच्चे क्या जानेंगे मोबाइल। फिर आजकल का अर्थ कौन सा अर्थ हुआ? आजकल का मतलब नई पीढ़ी के लोग, 20, 22, 25 वर्ष के लोग, उनको कहेंगे हम आजकल। आजकल की ये पीढ़ी मोबाइल की गुलाम हो चुकी है, ऐसा कहेंगे हम। तो वो आजकल की पीढ़ी कौन सी है? वो आज या कल वाली नहीं है, नई पीढ़ी है। इसलिए यहां पर आजकल बहुरी समास है और यहां पर आजकल वो आजकल में आ जाएगा, ये हमारा द्वंद्व समास। देखिए दाल रोटी, आज मैं दाल रोटी खाकर आया हूं, तो इसमें दाल खाइए रोटी खाइए, दो ही अर्थ है, दाल और रोटी, द्वंद्व समास हो गया हमारा। और देखिए सब लोग अपनी अपनी दाल रोटी में जुटे हुए हैं, सबको अपनी अपनी दाल रोटी की चिंता है। वहां दाल रोटी, दाल और रोटी नहीं, आजीविका सभी घर गृहस्थी का सारा सामान, चीजें, रोटी कपड़ा मकान, वो अर्थ हो गया। यहां दाल रोटी बहुरी हो गई। ये देखिए लोकनायक, जो जनता के दुख दर्द को समझता वो सच्चा लोकनायक होता है। लोक का नायक हो गया, संबंध तत्पुरुष हो गया। और देखो लोकनायक ने आपातकाल का विरोध किया। अब लोकनायक किसके लिए फिक्स हो गया? जयप्रकाश नारायण के लिए। तो फिर ये हमारा बहुरी समास हो गया। अब मित्रों टेस्ट पे आ जाइए, बस समास काफी हो गया। अब टेस्ट हमारे दो प्रकार के, मुख्य रूप से समास कौन सा है और दूसरा इसका समास का विग्रह। अब तक मैं बहुत विनम्रता के साथ कहना चाहता हूं, मैंने काफी प्रयत्न करके समास को, हर बारीक चीज को विस्तार से समझाया। आपका काफी समय भी लिया इसको समझने में, कई लोग थक भी गए होंगे, ऊब भी गए होंगे, जैसी जैसी जिसकी सामर्थ्य है। लेकिन मैं चाहता था कि मेरी तरफ से समास में कोई चीज छूटे नहीं, और इसलिए ज्यादातर को समेटने की कोशिश की है। छूट तो फिर भी जाती है, लेकिन फिर भी बहुत कोशिश की है। अगर आप इस समास को पढ़ जाएंगे तो फिर आप ऊंची सूची, चाहे कॉलेज व्याख्याता की परीक्षा हो, चाहे स्कूल व्याख्याता की परीक्षा हो, चाहे थर्ड ग्रेड हो, सेकंड ग्रेड हो, patwar का लेवल हो, एलडीसी का लेवल हो, आरएस का हो, आईएएस का हो, किसी का भी हो, आप लोग इस समास में पारंगत रहेंगे। लेकिन अगर किसी को इतना बड़ा भारी महसूस हो, थकान महसूस हो, ऊब हो कि बाप रे कितने लंबे समास के प्रकरण में चला गया, मेरे पास समय नहीं है, तो मित्रों इस टेस्ट से गुजर जाइए। ये सभी प्रकार के समास के महत्वपूर्ण उदाहरणों का एक मक्खन टेस्ट है, मक्खन निकाला हुआ टेस्ट। आप इस टेस्ट को दो तीन चार बार देख जाइए, आपको काफी समास के बारे में बहुत से प्रश्नों के उत्तर हो जाएंगे। देखो यथास्थिति, अब समास कौन सा प्रकार, अव्ययी भाव है। क्यों? ये रहा यथा, स्थिति का स्थितियां बनता है, यथा स्थितियां नहीं बनेगा। इसने अपना रूप बदलना बंद कर दिया यथा अव्यय की वजह से। राग द्वेष द्वंद्व समास, विग्रह क्या है? राग या द्वेष। अनुकृति, कृति की कृति, बहुवचन बनता है इसका, अनुपसर्ग होगा, अनुकृतियां बनता है, तत्पुरुष है, अव्ययी भाव नहीं है। तिरंगा बहुव्रीहि समास है, राष्ट्र भारत के राष्ट्रध्वज के अर्थ में है। अतिवृष्टि, ये देखिए अव्ययी भाव है, अतिवृष्टियां नहीं होगा, अति उपसर्ग है हमारा। सिंधु हृदय, सिंधु के समान हृदय, कर्मधारय समास है। ये ये हमारा सिंधु के समान हृदय, हृदय की तुलना कर रहे हैं समुद्र के समान, बड़ा व्यापक उपमालंकार है। सपरिवार, देखिए परिवार का परिवारों बनता है, मैं दस परिवारों से मिल चुका हूं, लेकिन स आने के बाद में सपरिवार ही रहेगा, अव्ययी भाव है। ये देखिए आमरण, आमरण अव्ययी भाव है, ये आ उपसर्ग आ गया और आमरणों नहीं बनता। सिर फिरा बहुरी समास हम कर ही चुके। ये विशुद्ध है, विशुद्ध देखो अव्ययी भाव है, वि उपसर्ग हो गया और विशुद्धो नहीं बनता। सप्ताह, ये देखिए द्विगु समास है, सप्त, सप्त अहन, सात दिन के समूह को कहते हैं। प्रतिघात देखिए, ये अव्ययी भाव है, प्रतिघातों नहीं बनता। नर शार्दुल, नर के समान शार्दुल, शार्दुल शेर को कहते हैं। तो देखो यहां नर रूपी, सॉरी नर रूपी शार्दुल, ये हमारा कर्मधारय समास है। आ, ये हमारा नर उपमेय है और शार्दुल उपमान है, और उपमेय पर उपमान का आरोप किया गया, रूपक अलंकार और कर्मधारय समास। जीवन भर, ये देखो भर हमारा अव्यय है और इसके बाद आया है तो अव्ययी भाव समास होगा। और देखिए आगे, षड ऋतु फिक्स है, छह ऋतु हमारी, सर्दी गर्मी बरसात, हेमंत शिशिर और बसंत, छह फिक्स है, वही षड ऋतु है, बहुव्रीहि समास है, द्विगु नहीं है। लाभार्थ, देखो अर्थ, ये अव्यय है, अव्ययी भाव समास है। मनोविकार, मन का विकार तत्पुरुष है। शीतोष्ण, जो शीत और जो उष्ण है, दोनों ही विशेषण है, कर्मधारय समास है। रातों रात, रात और रात एक शब्द की आवृत्ति है, अव्ययी भाव है। चाय पानी, चाय पानी, देखिए चाय पानी आदि द्वंद्व समास। पच्चीस, पांच और बीस द्वंद्व समास। विश्वास पूर्वक, पूर्वक अव्यय है, शब्द के बाद में लगा है, रूप नहीं बदलने देता, अव्ययी भाव समास है। दीप शिखा, ये देखो दीपक की शिखा, दीपक की लो, तत्पुरुष है। हरा सगन, जो हरा भी और सगन है, दोनों विशेषण है, कर्मधारय समास है। बीचों बीच शब्द की आवृत्ति हुई है, अव्ययी भाव है। पेड़ पौधे, पेड़ पौधे आदि द्वंद्व समास है, आदि।
और देखिए, शल्य चिकित्सा, शल्य द्वारा चिकित्सा, शल्य द्वारा, शल्य यानी चीरना, उसके द्वारा की जाने वाली चिकित्सा तत्पुरुष है, द्वारा आ गया, कारक चिन्ह का लोप है। अनुचर देखो, ये बहुरी समास है, पीछे पीछे चलने वाला, अभी पढ़ा था हमने सेवक के अर्थ में। हवन सामग्री, हवन के लिए सामग्री, ये कारक चिन्ह का लोप है, तत्पुरुष है। पंचतंत्र पुस्तक विशेष का नाम है, बहुरी समास है। और समाचार पत्र, समाचार के लिए पत्र के लिए तत्पुरुष है, संप्रदान तत्पुरुष है। चौकन्ना, चार कान, सजग को कहते हैं, बहुरी समास है, अभी अभी अपने पढ़ा। और देखिए, शरणागत, शरण को आगत, ये विग्रह को देखिए आप, जिनमें विग्रह में गलती कर सकते हैं उसको ध्यान दीजिए। शरण में आगत नहीं है, शरण को आगत। मनोहर, मन को हरने वाला को तत्पुरुष है, कर्म तत्पुरुष। अश्रुपूर्ण, अश्रु से पूर्ण, अश्रु से पूर्ण, ये कर्ण तत्पुरुष है। कन्यादान, कन्या का दान, ये संबंध तत्पुरुष है, कन्या का दान। कविवर, ये अधिकरण तत्पुरुष है, कवियों में वर, वर का अर्थ है श्रेष्ठ। कार्य मुक्त, अपादान है, कार्य से मुक्त, अलग कर दिया आपने, ये से। और गौशाला संप्रदान है, गायों के लिए शाला, संप्रदान तत्पुरुष। और देखिए, ख्याति प्राप्त, ख्याति को प्राप्त, ये कर्म तत्पुरुष है। तर्क संगत, तर्क को जो संगत प्रतीत हो, कर्म संगत, कर्म तत्पुरुष। स्वार्थांध, स्वार्थ से अंधा, स्वार्थ में अंधा मत कर देना, स्वार्थ से अंधा, ये कर्ण तत्पुरुष है। अमचूर, आम का चूरा, संबंध तत्पुरुष है, आम का चूरा। ऋषिराज, ऋषियों में राजा, अधिकरण है, अधिकरण तत्पुरुष है, में। विद्यालय, विद्या काल है, संबंध तत्पुरुष है, विद्या के लिए है, सॉरी, संप्रदान तत्पुरुष है, विद्या के लिए आलय। और बंधन मुक्त, ये देखो बंधन से मुक्त है, ये बंधन से मुक्त है, बंधन से अलग हो गए ना, अपादान तत्पुरुष है। देखिए पद शुद्ध, पद से अलग हो रहे हैं, ये अपादान है, पद से च्युत, अपादान तत्पुरुष। नर बलि, नर की बलि, संबंध तत्पुरुष है। जनहित, जन के लिए हित, संप्रदान तत्पुरुष है। जन्मांध, जन्म से अंधा, जब जन्म हुआ था तब से अंधा है, अपादान है, जन्म से अंधा, जन्म यहां हुआ था और तब से लेकर के वो अंधा है, आज 25 वर्ष हो गए, तो जन्म से इसका अलगाव बताया जा रहा है, इसलिए अपादान तत्पुरुष है। कर्माधीन, कर्म पर निर्भर है, अधिकरण में पर, अधिकरण तत्पुरुष है। मध्यांतर, मध्य में अंतर, अधिकरण है। महापुरुष, महान है जो पुरुष, कर्मधारे, तो कर्मधारे महापुरुष मान है जो पुरुष, ये तत्पुरुष नहीं है साहब, ये ठीक कर दीजिए। कर्मधारे कर्मधारे तत्पुरुष है, तत्पुरुष तो है लेकिन कर्मधारे तत्पुरुष है। महान है पुरुष जो, महान है जो पुरुष, महा, ये गुणवाचक विशेषण है। पुरुष कैसा, पुरुष कैसा, महान, तो ये हमारा कर्मधारे है। आप देखिए कार्य मुक्त, कार्य से मुक्त, अपादान तत्पुरुष है, कार्य से आप अलग हो रहे हैं। राजभाषा संबंध तत्पुरुष है, राज की भाषा। युवाणी संप्रदान तत्पुरुष है, युवाओं के लिए वाणी संप्रदान। कर्मरत, कर्म में रत है, ये कर्म में रत है, अधिकरण तत्पुरुष है। ये स्वर्ण हार है, स्वर्ण से बना हार, करण, करण स्वर्ण साधन है जिससे हार बना है। सद्बुद्धि, ये देखिए सद्बुद्धि हमारा कर्मधारे समास है। सत है जो बुद्धि, यहां पर ये कर्मधारे और जोड़ लीजिए, कर्मधारे तत्पुरुष, तत्पुरुष है लेकिन ये कर्मधारे, कर्मधारे सत है जो बुद्धि। और देखिए शचीपति, शची का पति कौन? इंद्र है, बहुरी समास है। अधर पल्लव, ये जो है अधर होठ को कहते हैं, पल्लव है, तो होठों पर पल्लवों का आरोप किया, अधर रूपी पल्लव, ये पल्लव, ये हमारा, हमारा अधर पल्लव, ये कर्मधारे, कर्मधारे समास, कर्मधारे अधर पल्लव। चंद्रमौली, ये बहुरी हमारा, ये उल्टा सीधा हो गया कहीं, ये बहुरी है और ये कर्मधारे। तो चंद्र है जिसके मौली मस्तक पर शिव, तो वो बहुरी है और ये कर्मधारे, उल्टा सीधा हो गया। राजर्षि देखिए, जो राजा है और जो ऋषि है, और ये कर्मधारे, दोनों के दोनों विशेषण है। राजर्षि जनक, ऋषिकेश, ऋषि इंद्रियों को कहते हैं, और ये गुण संधि है, ए और ई मिलकर के ए बना है, ये ए बन गया ऋषिकेश। और ये हम लोग इसको गलती से, हम लोग ऋषिकेश ऐसा ऋषिकेश लिख देते हैं, ये नहीं है मित्रों, ये ऋषिकेश ही है। हमारे हरिद्वार के पास में भी यही है, लेकिन सब जगह यही लिखा पड़ा हुआ है, सब गलत लिखा पड़ा है। ये ऋषिकेश, ऋषि इंद्रियों का, विष्णु को कहते हैं, इंद्रियों का स्वामी। और देखिए शिष्टाचार कर्मधारे है, आचार कैसा? शिष्ट। और तिराहा द्विगु हमारा तीन राहों का संगम, ये तिराहा है, द्विगु है। चाय वाय देखिए हमारा द्वंद्व समास है, चाय आदि सप्तऋषि, ये सप्तऋषि फिक्स हैं, बहुरी समास है, सात ऋषियों का समूह। ऊंच नीच देखिए ये विश्व, विश्वामित्र आदि सात हैं, ये देखिए ऊंच नीच आदि, ये हो गया द्वंद्व। कुछ शादी में कुछ ऊंच नीच रह गई हो, माफ करना, तो ऊंच नीच आदि अनेक प्रकार की कोई कमियां। सुधा कर देखिए, सुधा की करने वाला चंद्रमा है, बहुरी समास है। ये धनुर्बाण है, द्वंद्व समास है हमारा, धनु और बाण, बहु बेटी बहु बेटी आदि है, द्वंद्व समास है हमारा। बहु बेटी आदि, बहु बेटी के लिए कपड़े लाने तो बहु और बेटी दो के लिए नहीं, स्त्रियों के सारे संबंध शामिल हो गए, ये बहु बेटी आदि हो गया।
ये देखिए त्रिफला, तीन फलों का समूह बहुरी समास है। देशवासी देश में वास करने वाला कारक चिन्ह का लोप है, तत्पुरुष है। लाल सुर्ख, जो लाल है और जो सुर्ख है, ये कर्मधारय समास है, दोनों के दोनों विशेषण है, लाल भी और सुर्ख। शाखा मृग, ये हमारा बहुरी समास है। शाखाओं पर दौड़ने वाला मृग वो कौन है? वानर है, बंदर है। और जीवन मरण, जीवन या मरण द्वंद्व समास है। हत श्री, श्री से हत अपादान हो गया, ये हत श्री है, शोभा से रही तत्पुरुष है। और राजीव लोचन, राजीव कहते हैं मित्रों, राजीव कहते हैं कमल को। पहले कमल आया है, पहले प्रकृति आ गई, फिर आ गया लोचन नेत्र। राजीव के समान लोचन उपमा अलंकार है और यह हमारा कर्मधारय समास है। के आया, के समान। बास मित्रों, यहां पर हमारा समास का ये जो टेस्ट है ये पूरा हुआ। समास का प्रकरण काफी बड़ा है, मुझे मालूम है ये बड़ा है, लेकिन मैंने, मेरी भी जिद रही कि समास को लेकर के हिंदी व्याकरण में जिस प्रकार का एक सतहीपन है, ऊपरी ऊपरी चल करके इस टॉपिक को पढ़ा दिया जाता है, ये विद्यार्थी इसको तैयार हो नहीं पाते और परीक्षा में वो अच्छे नंबर इसमें ला नहीं पाते। इसलिए ये पूरी मेहनत करके इस, इस चैप्टर को काफी विस्तृत तो बड़ा तो बन गया, लेकिन फिर भी इसको जो दो तीन बार अच्छी तरह से देख लेगा वो परीक्षाओं में वे अंक ला सकेगा जो अंक दूसरे विद्यार्थियों को शायद ही मिले। इसलिए आप कृपया जिस तरह से मेहनत मैंने की है, आप भी मेहनत कीजिए, हिम्मत मत हारिए और इस इसको दो तीन बार और अच्छी तरह से देखिए आप, और इसमें पारंगत होइए और समास की मजबूती से नौकरी प्राप्त कीजिए। नमस्कार।